हेलो दोस्तों, स्वागत है आज एक नए वीडियो में। ये वीडियो हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहां हमने पिछला वीडियो समाप्त किया था। हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में, कहाँ हमने पढ़ा, कहाँ तक पढ़ा था हमने? हमने पढ़ा था कि नागपुर सेशन ऑफ कांग्रेस हुआ था, वहाँ पे महात्मा गांधी ने कांग्रेस को लोगों को कन्विंस किया कि एक Non-Cooperation-Movement शुरू की जाए, असहयोग आंदोलन। अब ये Non-Cooperation-Movement जो शुरू करने का जब उन्होंने कन्विंस किया तो कांग्रेस सेशन में पारित हुआ था, उन्होंने अडॉप्ट किया था कि हाँ हम एक Non-Cooperation-Movement करेंगे against the British rule in India. अब आ, उस Non-Cooperation-Movement में गांधी जी ने खिलाफत वालों के साथ बात की थी, तो कांग्रेस के साथ खिलाफत कमेटी के लोग मिलके ये Non-Cooperation-Movement करेंगे, वो तय हुआ था। अब आगे क्या क्या हुआ, कौन-कौन शामिल हुआ और किस तरह से ये मूवमेंट फैला था पूरे भारतवर्ष में, वो हम जानेंगे इस वीडियो में। Welcome to LearnSmart EDU channel, मेरा नाम है Anshuman Sarkar और इस वीडियो में हम शुरू करेंगे सेक्शन 2 से। सेक्शन 2 क्या है? सेक्शन 2 है differing strands within the movement. Differing strands का मतलब क्या है? डिफरेंट डिफरिंग स्ट्रैंड्स का मतलब है कि अलग-अलग तरीके से ये आंदोलन को करना। तो अलग-अलग तरीके क्या-क्या हुआ था उस टाइम, ये जो असहयोग आंदोलन में, Non-Cooperation-Movement में, आइए वो हम लोग पढ़ते हैं। तो जैसे कि Non-Cooperation जो मूवमेंट जो था वो कांग्रेस और खिलाफत वालों ने मिलके वो किया था, तो उस टाइम Non-Cooperation-Khilafat Movement उसे कहा गया था। और ये कब शुरू हुआ था? ये शुरू हुआ था जनवरी 1921 में। दिसंबर 1920 में नागपुर सेशन में ये पारित हुआ और फिर जनवरी 1921 में ये Non-Cooperation-Movement शुरू हुआ। तो कई सारे गुट जो थे इसमें शामिल हुए थे। तो ये जो आंदोलन था ये देश भर में ये चला। तो अब सब चाहते थे कि Swaraj मिले, देश को Swaraj मिले। Swaraj का मतलब सेल्फ रूल या सेल्फ गवर्नेंस, गवर्नेंस या जैसे कर, बोल सकते हैं कि इंडिपेंडेंस जो है, हम लोग अपने ऊपर खुद से राज, खुद राज करेंगे अपने तरीके से, डेमोक्रेसी के थ्रू। तो ये, ये Swaraj का जो आह्वान था वो कई तरह के लोगों उसमें, लोग उसमें शामिल हुए थे। तो हम लोग ये पढ़ेंगे पहले कि ये मूवमेंट इन द टाउन्स कैसे हुआ। तो ये जो सबसेक्शन है, इस सबसेक्शन का टाइटल है the movement in the towns. जैसे कि सबसेक्शन का टाइटल है the movement in the towns, तो शहरों में क्या था, जैसे कि जो Non-Cooperation-Movement में गांधी जी ने क्या कहा था? कहा था कि boycott of schools, boycott of colleges, boycott of courts, फिर boycott of council of council elections, ये सारी चीज़ें बातें उन्होंने कही थी उस टाइम। तो हुआ क्या था, जो ये जो शहरों में क्या हुआ था, शहरों में मोस्टली मिडिल क्लास जो लोग थे, मध्य वर्ग के जो लोग थे, वो उन्होंने पार्टिसिपेट किया था इस मूवमेंट में। तो हज़ारों जो विद्यार्थी थे, स्टूडेंट्स थे, उन्होंने जो गवर्नमेंट स्कूल्स, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो चलाती थी स्कूल्स, उसको बॉयकॉट करना शुरू कर दिया। फिर जो कॉलेज कॉलेजेस के अध्यापक थे या स्कूल्स के जो अध्यापक थे और हेडमास्टर्स थे, फिर जो सारे उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। जब स्टूडेंट्स ने बहिष्कार किया, फिर कॉलेज और स्कूल्स के टीचर्स और हेडमास्टर्स सारे उन्होंने रेजिग्नेशन दे दी, त्यागपत्र दे दिया। फिर हुआ क्या था, फिर जो वकील थे उन्होंने कचहरी जाना छोड़ दिया, कोर्ट्स में प्रैक्टिस करना छोड़ दिया था। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। आगे फिर काउंसिल काउंसिल का जो इलेक्शंस हुए थे उसको भी बहिष्कार किया, वो किसी ने पार्टिसिपेट नहीं किया उस इलेक्शंस में। बट एक जगह ये काउंसिल में इलेक्शंस में भाग लिया था लोगों ने, वो था मद्रास प्रेसिडेंसी में। मद्रास में क्या था, जस्टिस पार्टी करके एक पार्टी हुआ करता था, वो नॉन ब्राह्मण लोग उस पार्टी के मेंबर्स थे जो कि ब्राह्मण्स नहीं थे। तो उन्होंने उन्होंने सोचा कि अभी तो ब्राह्मण जो है वो ज़्यादातर काउंसिल के मेंबर होते हैं, अब हम हमारे को मौका मिला है कि हम मेंबर बने, इसीलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने पार्टिसिपेट किया काउंसिल के मेंबर बनने के लिए। ये बात हुई थी मद्रास में उस टाइम। फिर जो आर्थिक फ्रंट में क्या हुआ था, इकोनॉमिक फ्रंट में, इकोनॉमिक फ्रंट में ये हुआ था कि जो फॉरेन गुड्स गुड्स थे उसका बहिष्कार करने की बात हुई थी, तो लोगों ने फॉरेन गुड्स भी बॉयकॉट करना शुरू कर दिया था, उन्होंने बहिष्कार किया। फिर जो शराब के जो ठेके थे या दुकानें थे, लिकर शॉप्स, वहाँ पे भी पिकेटिंग शुरू हो गई थी। पिकेटिंग का मतलब क्या है? पिकेटिंग का मतलब डेमोन्स्ट्रेशन जिसे बोलते हैं वही है। लोगों ने वहाँ बैठ के डेमोन्स्ट्रेट करना शुरू कर दिया था। फिर और एक चीज़ हुई थी कि जो फॉरेन क्लोथ्स थे, जो कपड़े थे जो कि फॉरेन से आयात होते थे, लोगों ने खरीदे थे। तब लोगों ने क्या किया, उनको लेके आए बाहर और फिर चौराहों पे उसको इकट्ठा किया और उस पर आग लगा दी, जिसे बॉनफायर बोलते हैं, वैसे ही आग उन्होंने लगा दिया और सारे कपड़े जला दिए जो कि विदेशी मूल के कपड़े थे, जो विदेश से आते थे। वो हो गया। उस वक्त एक और एक चीज़ हुआ। उस वक्त क्या था, पहले जो कि उन्नीस सौ इक्कीस मैंने जनवरी twenty one nineteen twenty one से पहले जो इंपोर्ट था, ये फॉरेन goods था, उसका वैल्यू था हंड्रेड एंड टू करोड़, एक सौ दो करोड़ के जो वैल्यू के कप, जो फॉरेन goods वो इंपोर्ट होते थे इंडिया में। अब 1921 और 22 के बीच ये घट के आधा हो गया था, 52 करोड़ का सिर्फ ये इंपोर्ट हुआ था उस वक्त। फिर कई जगहों में क्या था, ये जो मर्चेंट्स थे या ट्रेडर्स थे, जो बिजनेसमैन हुआ करते थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि नहीं, हम लोग अभी फॉरेन goods का ट्रेड नहीं करेंगे, हम उसका, उससे बिजनेस नहीं करेंगे, ना कि हम लोग पैसे देंगे फॉरेन goods खरीदने के लिए, आमदनी करने के लिए, इंपोर्ट करने के लिए बाहर से। ये हुआ था। जब ये हुआ तो ये बॉयकॉट जो था ये बहुत ज़्यादा फैल गया और लोगों ने इम्पोर्टेड कोट जो कपड़े थे उसको बॉयकॉट करना शुरू कर दिया और खादी के जो बुनकर जो बुनते थे खादी के कपड़े वो पहनना शुरू कर दिया। इससे इंडिया का जो भारत में जो टेक्सटाइल मिल्स और हैंडलूम का जो प्रोडक्शन वो बढ़ गया। स्वाभाविक है, अगर इंपोर्ट नहीं होगा कपड़े तो कपड़ों की तो ज़रूरत होती है, तो इससे देश में बनने शुरू हुए ज़्यादा कपड़े। लेकिन इसका ज़्यादा असर नहीं हो पाया और धीरे धीरे जो था ये कई रीजंस, कई कारणों के कारणों से ये जो है मूवमेंट धीरे धीमा पड़ गया। इसका एक वजह ये था कि जो खादी के कपड़े थे बहुत कॉस्टली हुआ करते थे एज़ कंपेयर टू ये जो फॉरेन कंट्री में, जैसे कि यूके में, ब्रिटेन में जो मिल के बने कपड़े थे, इंपोर्ट जो होते थे, बहुत चीप, बहुत कम सस्ते दामों में बेचा जाता था लोगों को। तो गरीब जो वर्ग के लोग थे वो अफोर्ड कर पाते थे, वो खरीद सकते थे, पहन सकते थे। तो इसीलिए ज़्यादा दिन तक वो चला नहीं और लोगों ने ज़्यादा दिन तक बॉयकॉट नहीं कर पाए इन कपड़ों को। फिर दूसरी चीज़ ये हुई कि जैसे कि लोग, बच्चों ने स्कूल जाना बंद कर दिया, टीचर्स ने रेजिग्नेशन दे दिया कॉलेज कॉलेजेस से, स्कूल से। उसके कंपैरिजन में हमारे जो भारतीय मूल के जो इंस्टीट्यूशंस या जो स्कूल्स हो या कॉलेजेस हो, वो उतने बने नहीं थे। बनने में तो टाइम लगेगा ना। आज हम डिसाइड करेंगे बॉयकॉट करेंगे, कल कोई चीज़ शुरू हो सकती है क्या? कहीं कहीं स्कूल खड़ी हो सकती है, कॉलेज खड़ी हो सकती है? नहीं हो सकती है। तो वैसे ही उस ज़माने में इतना भी तो डेवलपमेंट नहीं हुआ था कि ओवरनाइट कुछ बन जाए, नहीं हो पाया था। तो धीरे धीरे वैसे लोगों ने फिर और स्टूडेंट्स ने पढ़ना पढ़ना तो है और टीचर्स जो थे उनको भी तो अपना घर चलाना है, रोज़ी रोटी तो चाहिए, तो फिर वो वापस जाना शुरू कर दिया उन्होंने गवर्नमेंट स्कूल्स में। इसी तरह से जो लॉयर्स जो बॉयकॉट करते थे वो भी धीरे धीरे वापस जाने लगे कचहरी कोर्ट्स में अपना प्रैक्टिस शुरू करने लगे। तो ये था शहर का माहौल। अब गांव और कस्बों में क्या था वो हम अभी अगले सबसेक्शन में पढ़ेंगे। तो सबसेक्शन 2.2 क्या है? सबसेक्शन 2.2 है रेबेलियन इन द countryside, विद्रोह जो गांव और कस्बों में वो कैसे हुआ वो हम अभी पढ़ेंगे। शहरों पे एक तरह से हुआ और आप लोगों ने देखा कैसे डाइल्यूट हो गया, लोग वापस अपने अपने वो जो British इंस्टीट्यूशन में जान वापस चले जाना, कॉलेजेस वगैरह स्कूल्स वगैरह में, और कपड़े कपड़े खरीदना वापस धीरे धीरे शुरू हो गया। तो वो एस, एस जैसे कहते हैं डाइल्यूट हो गया वो मूवमेंट। अब गांव में क्या क्या हुआ था गांव और कस्बों में वो हम लोग जानेंगे। तो यहाँ पे दो तरह के लोग इस जो Non-Cooperation-Movement में शामिल हुए थे, वो थे किसान थे और आदिवासी लोग थे। पहले हम पढ़ेंगे किसानों के बारे में, किसान किसानों का क्या ये था इन्वॉल्वमेंट था इस मूवमेंट में। तो अवध जो था ये एक बहुत प्रोमिनेंट उत्तर प्रदेश में जो अवध का जो है उत्तर प्रदेश अवध जो है वो रीजन में बहुत ज़्यादा जो था मूवमेंट में ज़्यादा तेज़ पकड़ा था। तो वहाँ के जो किसान थे, किसानों में से उनका एक लीडर हुआ करते थे, वो थे बाबा Baba Ramchandra. Baba Ramchandra का भी एक पास्ट था, वो सन्यासी थे, लेकिन उससे पहले वो गए थे, उनको भेजा गया था बंधुआ मजदूर के तौर पे फिजी आइलैंड्स में काम करने के लिए। तो वहाँ पे बहुत एट्रोसिटीज़ झेलने के बाद वो वापस इंडिया आए थे, भारत आ गए थे वो। तो उन वो भी उनको भी लगा था कि ये अन्याय है, ये जो ब्रिटिशर्स कर रहे हैं, जो कि ये फोर्स लेबर कराते हैं लोगों से। तो वो वापस आके वो सन्यासी बन गए थे और उन्होंने लीड किया ये जो किसानों के आंदोलन को और Non-Cooperation-Movement के साथ इन्होंने जोड़ा था। तो इस मूवमेंट में क्या था, ये बेसिकली था, ये जो जो इनका जो किसानों का जो आंदोलन था ये बेसिकली था किन के खिलाफ, ये था ताल्लुकदार और जो लैंडलॉर्ड जिसे जिन्हें बोला जाता है ज़मींदार, ज़मींदारों के खिलाफ था। ज़मींदार क्या करते थे, ज़मींदारों के पास बहुत ज़्यादा ज़मीनें थी खेती बाड़ी के लिए। तो वो क्या करते थे, वो जो छोटे छोटे किसान किसान थे जिनके पास ज़मीन नहीं हुआ करता था, वो किसानों को देते थे किराए पे। किसान किसान क्या करेगा कि किसान जोतेगा खेत, फिर फसल काटेगा, फिर कुछ अपने हिस्से में रखेगा और बाकी वो देगा ज़मींदार को। ऐसा चलता था, ऐसा ही होता है, आज भी होता है कई जगह।
तो लेकिन जो जो ये जो ज़मींदार हुआ करते थे, ये किसानों से बहुत ज़्यादा जो रेंट, रेंट का मतलब कई लोग फसल के तौर पे देते थे रेंट या पैसों के तौर पे देते थे रेंट, ये बहुत ज़्यादा मांगने शुरू कर दिए थे इन ज़मींदारों ने। तो किसान खेती करेगा, जोतेगा, फिर फसल काटेगा, जब उस उसको कुछ नहीं मिलेगा, सारी चीज़, सारी जो फसल ज़मींदार ले जाएगा। उसके ऊपर ये जो किसानों को वो बेगारी खटाते थे अपने घरों में या कई और का, कामों में लगाते थे। ये बेगर, बेगर जो है, ये जो बगैर पैसे दिए जिनको काम करवाना उनको बेगर बोला जाता है, B E ji A R. हम बोलते हैं बेगारी, जो बगैर पैसे से काम कराना लोगों को। तो ये जो चीज़ था ये बहुत ज़्यादा प्रचलन में था तब अवध जो इलाके में। तो हुआ क्या था कि ये जो किसान थे, जो कि जो ज़मीनें किराए पे लेके काम करते थे, वो ना उन, उन, उनको ज़मींदारों को टैक्स दे पाते थे या रेंट दे पाते थे सही तरीके से। तो क्या करते थे तब ज़मींदार, ज़मींदार क्या करते थे कि इस इस साल तूने नहीं दिया तो निकल जा, अब तुझे नहीं जोतना है इस ज़मीन। तो कभी भी ज़मींदार उनको निकाल सकते थे। तो ये परेशान हो गए थे किसान कि इस साल उन्होंने खेती की, अगले साल निकाल दिया, तो कोई मतलब ही नहीं था, कोई एग्रीमेंट जैसा कुछ था ही नहीं। तो अब किसानों ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि हम आंदोलन करेंगे। तो Baba Ramchandra जो थे उनके लीडर थे, तो उन लोगों ने डिमांड किया था कि तीन चीज़ें, एक तो है कि जो रेवेन्यू है, जो, जो आप लोग जो रेंट या रेवेन्यू जो भी लेते हो उसमें कमी लाओ, ये जो बेगा, बेगारी जो खटना बेगर उस पे रोक, अबॉलिश करो उसको। और तीन, और तीसरा चीज़ था, उन्होंने कहा था कि जो अ, सामाजिक बहिष्कार किया जाए इन ज़मींदारों को। कौन ज़मींदार? जो कि ये दमनकारी लोग थे, जो अत्याचारी ज़मींदार थे, उनको बहिष्कार किया जाए। ये तीन चीज़ें लेके इन्होंने आंदोलन चलाया। और एक चीज़ हुआ था, ये जो नाई और ये जो धोबी थे, उन्होंने एक पंचायत बुलाया था और हर गांव में पंचायत बुलाया था उन लोगों ने, और उन लोगों ने तय किया था कि ये जो ज़मींदार है उनका बहिष्कार करेंगे वो, ना नाई कोई उसके बाल काटेगा या दाढ़ी बनाएगा या कोई धोबी उनके कपड़े नहीं धोएगा। तो <laughs> ये उनका सोशल बॉयकॉट ये ना, नाई और ये जो धोबी इन लोगों ने किया था। ये उन्नीस को बीस, उन्नीस सौ बीस की बात है, उन्नीस सौ इक्कीस बीस की बात है। उस 1920 में क्या हुआ था, जवाहरलाल नेहरू सीन में पहुंच गए। वो जाके अवध के गांव में पहुंच गए। वहाँ जाके उन्होंने गांव वालों से बात की, किसानों से बात की, तो उनके जो ग्रीवांसेस थे जो वो सुनी उन्होंने कि क्या है आप लोगों की प्रॉब्लम्स, मुझे बताइए। तो अक्टूबर 1920, 1920 में एक अवध अवध किसान सभा वो संगठन शुरू किया। किसने? जवाहरलाल नेहरू ने, और वो उसके हेड बने थे। अब Baba Ramchandra और कोई कुछ और लोग जो थे लोकल वहाँ के अवध के, वो भी जुड़ गए। तो इस तरह से क्या हुआ, एक ही महीने में, अक्टूबर में शुरू हुआ, नवंबर दिसंबर के बीच उसी संस्था संस्था जो अवध किसान सभा था उसके 300 ब्रांचेस बन गए थे। सारे इलाके में जितने भी गांव थे वहाँ पूरा ये किसान सभा जो था वो फैल गया। तो जनवरी 1921 में जो ये Non-Cooperation-Movement शुरू हुआ तो कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने कोशिश की कि ये जो अवध के जो किसान का जो आंदोलन है वो Non-Cooperation-Movement के साथ शामिल किया जाए। तो इस तरह से वो चाहते थे, लेकिन कांग्रेस के जो हाई रैंकिंग लीडर्स जो थे वो नाखुश थे। वो नहीं चाहते थे कि इस तरह का जो किसान का जो आंदोलन है उसके साथ इसको जोड़ा जाए। उस वक्त जो 1921 में क्या हुआ, ये मूवमेंट जब फैला गांव में तो जो ताल्लुकदार थे या जो बड़े-बड़े जो मर्चेंट्स हुआ करते थे उन पे ये किसानों ने अटैक्स करना शुरू कर दिया था। फिर बाज़ारों में क्या किया उन लोगों ने, लूट मचा दी, और जिन लोगों ने जो फूड ग्रेन्स जो होर्ड करके रखा था उनसे छीन लिया। और इसके अलावा और एक चीज़ हुआ था, और एक चीज़ क्या हुआ था, वहाँ के जो लोकल लीडर्स थे उन्होंने कहा कि गांधी जी जो हैं, गांधी जी ने कहा है कि अब कोई टैक्स नहीं देना है और जो जितने भी ज़मीनें होंगी ये सारे ए, ए, किसानों के बीच बांट दिया जाएगा। ये गांधी जी का नाम लेके उन्होंने आंदोलन आंदोलन को चलाना शुरू कर दिया, और वो भी इस तरह के छोटे मोटे वायलेंस करके, जैसे कि अटैक करना ताल्लुकदार के ऊपर या मर्चेंट्स के ऊपर, लूट करना दुकानों से या ग्रेनरी से, ये सारी चीज़ें करके उन्होंने ये महात्मा गांधी का नाम लेके चलाना चल, चलाते रहे। तो ये हो गया आ, किसानों की बात। अब आदिवासियों ने क्या किया वो हम देखते हैं, आइए। तो आदिवासी लोगों ने क्या किया, आदिवासी लोगों ने जो था ये Non-Cooperation का जो असहयोग जो आंदोलन था महात्मा गांधी का और ये Swaraj का जो आइडिया था, उन्होंने दूसरे तरह से ले लिया। ये बात है एक गुदम हिल्स जो है, गुदम की पहाड़ियाँ हैं आंध्र प्रदेश में, वहाँ पे मिलिटेंट गुरेला मूवमेंट वो आ, हो गया था शुरू 1920, 1920s में। कांग्रेस पार्टी जो था इसके खिलाफ था, ये गुरेला मूवमेंट, ये वायलेंस वगैरह ये लोग नहीं चाहते थे। जैसे कि गांधी जी बोलते थे, बात करते थे नॉन वायलेंस की। तो इस फॉरेस्ट रीजन में जो था ये गुदम हिल्स जो है आंध्र प्रदेश में, वहाँ पे क्या था, ये गवर्नमेंट जो था इन्होंने क्या किया, ये जो कॉलोनियल गवर्नमेंट ने जो फॉरेस्ट रीजन था वहाँ पे एंट्री निषेध कर दिया, बंद, बैन कर दिया कि ये ट्राइबल्स तुम लोग अंदर नहीं जा सकते हो फॉरेस्ट में। लेकिन ये ट्राइबल्स जो है वो जाना चाहते थे, क्यों? क्योंकि उनके पास जो मवेशी थे, जो कैटल था, वो वहाँ पे चराते थे उनको लेके, उनका भोजन वही सोर्स होता था, जंगल ही सोर्स है, वो एक बात हो गई। फिर फ्यूल जो है, लकड़ियाँ काट के लाते थे अपना रसोई के लिए, ये दूसरी बात हो गई। फिर जंगलों में क्या है, फल मिलते हैं, तो फल एक तरह का भोजन था, तो वो भी नहीं ला पाए वो। तो इससे क्या हुआ, ये जो पहाड़ी इलाके के, जो गुदम के पहाड़ी इलाके के जो आदिवासी थे, वो बहुत गुस्सा हो गए थे अंग्रेज़ों के खिलाफ। अब इनका जो ट्रेडिशनल राइट है ओवर दी फॉरेस्ट्स, ये तो है ही है, क्योंकि ना वो आदिवासी लोग वहीं रहते हैं, वहीं अपना गुजारा करते थे, तो लाइवलीहुड भी गया, उनका ट्रेडिशनल राइट भी डिनाई कर दिया कॉलोनियल गवर्नमेंट ने, तो गुस्सा जो था वो और भी बढ़ गया। अब इतना ही नहीं, ये जो गवर्नमेंट था इसने क्या किया, उनको बेगार के तौर पे काम कराया, फिर से बेगारी उनको खटाया। कैसे? जो सड़कें बनाना शुरू कर दिया कॉलोनियल गवर्नमेंट ने, इन लोगों को पकड़ के लेके आए और उनसे काम करवाया, एक पैसा भी नहीं दिया। जब ये हो गया तो पानी सर से ऊपर चला गया था, इसके कारण वो और ज़्यादा गुस्से में आ गए थे।
उस टाइम उनके यहाँ एक लीडर उभर के आए। बहुत ही कहानी बहुत ही रोचक है, आइए जानते हैं वो कौन थे। तो ये जो ट्राइबल लीडर जो उभर के आए थे उनका नाम था Alluri Sitaram Raju. वो कहते थे कि उनके पास बहुत ज़्यादा, बहुत सारी सुपर पावर्स है, जो कि विशेष शक्ति, शक्तियाँ हैं, और वो बोलते थे कि मैं बहुत अच्छा ज्योतिषविद हूँ और बहुत भविष्यवाणी कर सकता हूँ और लोगों का उपचार भी कर सकता हूँ। और उन्होंने ये तक भी कहा था कि अगर गोली, उनको गोली मारी जाए तो गोली से उनको कुछ नहीं होगा। तो ये सारी बातें वो करते थे। तो जब उन जो आदिवासी जो लोग थे वहाँ के बड़े प्रभावित हुए थे उनके लीडरशिप से, तो उन्होंने कहा कि ये हमारे जो Alluri Sitaram Raju है ये कोई एक भगवान के अवतार हैं जो कि हमारे यहाँ आए हैं, हमें यहाँ ब्रिटिश या कॉलोनियल राज से हमें उद्धार करेंगे या he will liberate अस। तो ये उन, वो लोग सोच रहे थे उस टाइम। तो अल्लूरी राजू क्या बोलते थे, ये बोलते थे कि महात्मा गांधी का जो ये आइडिया है, जो असहयोग आंदोलन का, ये बहुत ही अच्छा है और ये हमें ये पालन करना चाहिए, और ये जो Swaraj की बात करते हैं महात्मा गांधी, ये बहुत बहुत ही अच्छी बात है। और लोगों को उन्होंने कहा भी था कि देखो तुम लोग खादी पहनो जैसे कि महात्मा गांधी बोलते हैं, और शराब पीना बंद कर दो, ये सारी चीज़ें वो बोलते थे। लेकिन ये उन्होंने ये, ये भी कहा था कि भारत को अगर लिबरेट करना है तो ये हम नॉन वायलेंस से नहीं कर सकते हैं, हमें फोर्स की ज़रूरत है, हम लड़के इन ब्रिटिश अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हम भारत के लिए आज़ादी ला सकते हैं। तो ये सोच था इनका। तो ये जो गुदन के जो रेबल्स थे, ये, ये मिलिटेंट्स थे, मिलिटेंट ग्रुप्स जो बोला जाता है, जो गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे वे लोग, उन्होंने क्या किया, ये जो इनके जो अंग्रेज़ों के जो पुलिस स्टेशन थे उन पे अटैक करना शुरू कर दिया और जितने भी ब्रिटिश के ऑफिशियल्स थे उनको मारने की कोशिश की। ये गुरिल्ला वारफेयर जो था, ये अल्लूरी राजू का ये कहना था कि इसी से ही हम Swaraj प्राप्त करेंगे, लेकिन सफलता प्राप्त नहीं हुई। और अल्टीमेटली क्या हुआ, Alluri Sitaram Raju को गिरफ्तार कर दिया गया। पकड़ने के बाद उनको एग्जीक्यूट किया गया 1924 में। इसी तरह से ये Alluri Sitaram Raju एक बहुत बड़े हीरो बन गए थे पूरे आंध्र प्रदेश के ट्राइबल रीजन में। तो ये हमारा ट्राइबल का जो नॉन को इन्वॉल्वमेंट था, Non-Cooperation-Movement, ये पार्ट हमारा अभी समाप्त हुआ। अब हम चलेंगे अगले सबसेक्शन की ओर। तो अगला सबसेक्शन है सबसेक्शन 2.3 Swaraj in the plantations.
तो लेबरर्स जो थे ये उनको, उनका जो महात्मा गांधी का विचार जो है असहयोग आंदोलन का और ये Swaraj को लेके उनका थोड़ा अलग था। हर हर तरह के लोगों का अलग-अलग विचार थे। तो ये तीसरे जो वर्कर या लेबर क्लास के लोग थे उनका क्या विचार था वो हम लोग जानेंगे इस इस सेक्शन में। तो असम में जो चाय बागान में काम करते थे उनको प्लांटेशन वर्कर्स बोला जाता है। तो उनके लिए जो ये स्वाधीनता है, उनके लिए स्वाधीनता का मतलब ये था कि आसानी से जो चाय बागान से अपने घर जाना, फिर वहाँ से वापस आना, ये चीज़ जो थी, अपने गांव जाना वापस आना, ये चीज़ जो था ये उन, वो वो समझते थे कि फ्रीडम फ्रीडम इसी को कहा जाता है। क्यों ये समझते थे? क्योंकि ना वो एक एनक्लोज्ड एरिया में रहते थे, वहीं पे काम करते थे चाय बागानों में। तो ये किस लिए हुआ था? एक ये जो कॉलोनियल गवर्नमेंट था, ये जो अंग्रेज़ थे, उन्होंने एक एक्ट पास किया हुआ था, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट 1859 में उन्होंने ये एक्ट पास किया था। ये एक्ट में क्या बोला जाता था? The plantation workers were not permitted to leave the tea gardens without permission and in fact they were rarely given such permissions. इसका मतलब ये है कि ये जो काम करते थे चाय बागानों में, ये जो वर्कर्स, इनको कभी भी छुट्टी नहीं मिलती थी घर जाने के लिए, कोई परमिशन नहीं, नहीं दिया जाता था। अगर भी दिया जाता कहीं कभार एक आध बार कभी भी दिया जाता था। तो ये जो चाय बागान के वर्कर जो थे उन लोगों ने सुना ये असहयोग आंदोलन, Non-Cooperation Movement के बारे में जो गांधी जी ने शुरू किया था। तो जब ये असहयोग की बात हुई, उन उन लोगों ने ये सारी चीज़ें सुनी बॉयकॉट के बारे में, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि अब हम काम नहीं करेंगे, हम घर जा रहे हैं, हम ऐसे तुम हम, हम हमें ऐसे बंद करके नहीं रख सकते। तो उन्होंने गवर्नमेंट के जो अथॉरिटी को उसको डिफाई करके वो सारे निकल पड़े अपने घर की ओर। उनको लगा था कि गांधी राज आ गया है, अब हम घर जाएंगे, हमें ज़मीनें मिलेगी, हम वहाँ पे खेती करेंगे और अच्छे से रहेंगे घरों में, अपने गांव में। लेकिन वो लोग अपने गांव कभी पहुंच ही नहीं पाए। उसका कारण भी है। उसका कारण यह था कि 1921 में जब Non-Cooperation Movement शुरू हुआ तो स्ट्राइक हुआ था, तो स्ट्राइक के कारण रेलवेज ट्रेन्स चल नहीं रही थी, स्टीमर सर्विसेज जो नाव जो है, जो नदियों में चलती है, वो भी स्टीमर सर्विस बंद हो गया था। तो वो स्ट्रैंडेड हो गए थे, वो वहीं पे रुक गए थे, वेट कर रहे थे कब जाएंगे। तो जब ये इस चीज़ का फ़ायदा उठा के, इस मौके का फ़ायदा उठा के जो पुलिस थे उन लोगों को बहुत पीटा था और बहुत अत्याचार किया था उस वक्त। तो ये हाल हुआ था प्लांटेशन वर्कर्स का तब असम में। तो जैसे कि हम लोगों ने देखा कि कैसे किसान हो या आदिवासी हो या ये चाय बागान के वर्कर्स हो, उनके अपने अपने सोच था। और जो कांग्रेस का जो डिफाइंड जो Non-Cooperation-Movement का जो उन्होंने बना रखा था स्टेज कि क्या क्या करेंगे, उसके विपरीत कई तरह के सोच को लेके इन्होंने Swaraj का मूवमेंट किया था। किन लोगों ने? ये जैसे कि मैंने कहा किसान थे या आदिवासी थे या चाय बागान के वर्कर्स थे, तो उनका Swaraj का सोच बिल्कुल अलग था। और उनको लगा था कि ये जो मूवमेंट इन लोगों ने शुरू किया है, ये सारी जो मुसीबतें हैं जो है ये सब समाप्त हो जाएगी, हाँ, उन, उनको ब्रिटिश जो सर राज से छुटकारा मिल जाएगा। ट्राइबल्स जो थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने गांधी जी के नाम लेके स्वतंत्र भारत का उन्होंने स्लोगन रेज किया था। और ये वो सो, सोचते थे कि हम भी इस इसमें शामिल है, ये पूरे जो भारतवर्ष में जो ये एजिटेशन चल रहा है हम इसमें शामिल है। तो आ, वो लोग अपने तरीके से वायलेंस के थ्रू और गुरिल्ला वॉरफेयर के थ्रू अपना Swaraj हासिल हासिल करना चाहते थे। तो जब महात्मा गांधी का नाम लेके और ये कांग्रेस का नाम लेके ये मूवमेंट को लोगों ने आइडेंटिफाई करना शुरू कर दिया, ये क्या हुआ, ये पूरे तरह हाथ से निकल गया। और जिसको जैसे जो मर्जी जिस तरह से ये मूवमेंट चलाना चाहते थे उन्होंने चलाना शुरू कर दिया था। तो अब इसके आगे क्या हुआ था वो हम पढ़ेंगे अगले सेक्शन में। तो आइए देखते हैं अगले सेक्शन में क्या है। तो सेक्शन थ्री में हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे टुवर्ड्स Civil Disobedience. तो अभी Non-Cooperation-Movement जो था वो वायलेंट मोड ले रहा था, हिंसा की ओर चल रहा था, काफ़ी सारे जगह सारी जगह हिंसा हुई। तो महात्मा गांधी को लगा कि हिंसा बहुत ज़्यादा फैल गया है और अब जो सत्याग्रही है ये तैयार नहीं है इस तरह का जो आंदोलन जो है नॉन वायलेंट आंदोलन, अहिंसा के साथ जो आंदोलन के लिए तैयार नहीं है, तो उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देना चाहिए। तो जनवरी 1921 में Non-Cooperation-Movement शुरू हुआ था। फरवरी 1922 में जब ये स-, महात्मा गांधी को लगा कि ये सारी चीज़ें सत्याग्रही को ट्रेन करना पड़ेगा, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये Non-Cooperation-Movement वापस लिया। वापस लिया था क्योंकि वायलेंस शुरू हो गया था, जैसे कि रोल, रोलट एक्ट के द्वारा जब आंदोलन हुआ था तो उन्होंने वा-, वापस लिया था, वही वायलेंट हो गया था प्रोटेस्ट्स। तो क्या हुआ ना, ये वापस लेने के बाद ये कांग्रेस के नेता जो थे उनको भी लगा कि ये जो मास प्रोटेस्ट है, ये जो जन आंदोलन है, ये, इससे कोई नहीं प्रभाव पड़ रहा है, हम थक गए हैं इससे, हम अभी ये सारी चीज़ें नहीं करना चाहते। वो चाहते थे कि ये जो प्रोविंशियल काउंसिल में जो इलेक्शंस है उनमें उस पर फिर से पार्टिसिपेट करेंगे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के थ्रू प्रोविंशियल काउंसिल का इलेक्शंस उन्होंने शुरू किया हुआ था। अब, अ, कांग्रेस के इन लोगों का तर्क था कि अगर हम काउंसिल के इलेक्शन में खड़े होंगे, जीत के आएंगे काउंसिल के भीतर, तो हम क्या करेंगे, हम ब्रिटिश पॉलिसीज़ के खिलाफ हम लोग लड़ पाएंगे, हम उसका विरोध करेंगे फिर, अ, काउंसिल के अंदर, और एक डेमोक्रेटिकली हम चेंजेस ला सकते हैं। इसका जो, अब कांग्रेस के भीतर भी गुट बन गए थे, इसके पक्ष में जो लोग थे वो थे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। उन्होंने क्या किया था, उसी कांग्रेस के भीतर एक स्वराज पार्टी उन्होंने बनाया था और वो दा-, चाहते थे कि काउंसिल के इलेक्शन में वो भाग ले। अब दूसरे गुट जो थे वो कम उम्र के लोग थे, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। वो चाहते थे कि जन आंदोलन को तेज़ किया जाए, इससे क्या होगा ना, देश को एक पूर्ण जो इंडिपेंडेंस है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस मिलेगा, स्वतंत्रता जिसे कहते हैं, मिलेगा। तो इस सिनेरियो में क्या हुआ ना, अ, अंदरूनी मतभेद और कलह जो था कांग्रेस पार्टी के अंदर भीतर बहुत ज़्यादा हुआ। तो जब हुआ ये चीज़ तो नाइनटीन ट्वेंटीज़, ट्वेंटी फाइव के बाद इंडिया में एक नए तरह का पॉलिटिक्स इवॉल्व हुआ। तो उसी दौरान क्या हुआ था, ये वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन हुआ था, आर्थिक मंदी जिसे कहते हैं, वो हुआ था। उस दौरान क्या हुआ था, 1925 के बाद जैसे कि 1926 के दौरान जो एग्रीकल्चर के जो प्राइस, जो प्राइसेस थे वो गिर गए थे और 1930 तक आते आते बिल्कुल कोलैप्स कर गया था, क्योंकि ना उन्नीस, अ, नाइनटीन हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन में ग्लोबली इकोनॉमिक डिप्रेशन हो चुका था। तो जब ये हो गया तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का जो डिमांड था ग्लोबली वो घट गया, वो नीचे आ गया। जब वो हुआ तो किसान जो थे उनके फसल बेच नहीं पाए, जब बेच नहीं पाए तो टैक्सेस नहीं दे पाए थे।
इसके कारण 1930, 1930 में गांव और कस्बों में बहुत ज़्यादा किसानों के बीच कलह शुरू हो गई थी कि वो कुछ सोच नहीं पा रहे थे कि ये क्या करें। यही माहौल था इंडिया में। तब क्या हुआ था, तब ये हुआ था कि ग्रेट ब्रिटेन में इलेक्शन हुआ था। ग्रेट ब्रिटेन में जब इलेक्शन हुआ था तो ये टॉरी गवर्नमेंट जो वो गवर्नमेंट जो है वो पावर में आया था। अब ब्रिटेन में तो आप लोगों को पता है, एक है कंजर्वेटिव पार्टी और एक है दूसरा है द लेबर पार्टी, और कंजर्वेटिव पार्टी को टॉरी भी कहा जाता है। तो ये कंजर्वेटिव पार्टी जो है वो जीत के पावर में आया था। वो जब आया था उन्होंने क्या, उन, उस गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने एक स्टैट्यूटरी कमीशन उन्होंने गठित की। ये जो स्टैट्यूटरी कमीशन जो था उसका अध्यक्ष बनाया था सर जॉन साइमन को। ये किस लिए बनाया था? ये बनाया था कि ये जो राष्ट्रीय आंदोलन हो रहा था भारत में, उसका तो जो संवैधानिक जो प्रक्रिया है उसमें कैसे सुधार लाया जाए, जो कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम है इंडिया में उस पर कैसे सुधार लाया जाए, उसके बारे में ये कमीशन बैठेगी और उस वो सुधार प्रपोज करेंगे जिससे कि वो चेंजेस लाएंगे इंडिया में। nationalist movement जो कर रहे थे उनके जो है वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते थे। अब प्रॉब्लम का सॉल्व करेंगे लेकिन कोई हिंदुस्तानी उस कमीशन का मेंबर नहीं होगा, सिर्फ ब्रिटिशर्स होंगे मेंबर। ये कभी हुआ है क्या? अब अंग्रेज़ लोग हैं, साहब लोग हैं, वो सोचते थे कि वही सब जानते हैं, पढ़े लिखे हैं, ठीक है। तो जब ये हो गया तो साइमन साहब पहुंच गए इंडिया। साइमन साहब पहुंचे 1928 में, बड़े खुशी खुशी पहुंचे। जब पहुंचे आके जब देखा पोस्टर्स, बैनर्स, उस पर क्या लिखा है, go back Simon, go back Simon. सारे आंदोलन करिए आ गए उनको भगाने के लिए, भाई जाओ वापस, क्यों आए हो देश में, क्या कमीशन बिठाया है, सारे तो ब्रिटिशर्स उस कमीशन के मेंबर है, हमारे क्या प्रॉब्लम्स तुम सॉल्व करोगे। तो इसमें ये जो गो बैक साइमन का नारा था, इसमें कौन कौन सा शामिल हुए थे? इसमें कांग्रेस शामिल हुआ था, मुस्लिम लीग शामिल हुआ था, ये सारे जगह डेमोन्स्ट्रेशंस करने शुरू कर दिए थे। इस बीच यहाँ का वाइसरॉय था लॉर्ड इरविन। लॉर्ड इरविन ने क्या कहा था, उन्होंने अक्टूबर 1929 में उन्होंने कहा था कि भारतीयों को कि देखो हम एक काम करते हैं, हम इंडिया को एक डोमिनियन स्टेटस देंगे, लेकिन कब देंगे उसका कोई उन्होंने तारीख नहीं दिया था। डोमिनियन स्टेटस का ये मतलब है कि सेल्फ रूल, तुम्हें सेल्फ गवर्नेंस करने के लिए दे दिया जाएगा, तुम अपने रूल करोगे, लेकिन तुम किंग जो है वो ब्रिटेन का तुम्हारा हेड होगा, वो ये डोमिनियन स्टेटस का मतलब है। अब उसके लिए उन्होंने एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी आ, और बुलाया था to discuss the future constitution. इसका मतलब एक डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा इंडिया को, एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होगा, उसमें इंडिया का क्या कॉन्स्टिट्यूशन होगा वो हम डिस्कस करेंगे। कांग्रेस के लीडर इस पे संतुष्ट नहीं हुए थे। जो रेडिकल जो थिंकर्स थे कांग्रेस के भीतर, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, वो और भी डट गए कि नहीं। लेकिन ये जो लिबरल्स या मॉडरेट जो कि ज़्यादा एग्रेसिव नहीं थे लीडर्स, वो जो चाहते थे कि हाँ ठीक है भाई, किसी तरह से ये डोमिनियन स्टेटस मिल जाए, उन लोगों के बात ये जो रेडिकल जो थे जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, उन्होंने नहीं माना। तो दिसंबर 1929 में जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने। वो था लाहौर कांग्रेस में। वहाँ पे उन्होंने एक अडॉप्ट किया, एक डिसीजन हुआ वहाँ पे मीटिंग में, और वहाँ पे डिमांड, डिमांड अडॉप्ट हुआ कि भारत के लिए पूर्ण Swaraj चाहिए, डोमिनियन स्टेटस नहीं, पूरा इंडिपेंडेंस चाहिए होगा, हमारा कोई ब्रिटेन से लेना लेना देना नहीं होगा, हमारा राजा ब्रिटिश किंग नहीं होगा। ये उन्होंने डिसाइड किया दिसंबर 1929 में लाहौर कांग्रेस में। और उन्होंने ये भी डिसाइड किया कि 26 जनवरी 1930 को वो सेलिब्रेट करेंगे इंडियन इंडिपेंडेंस डे, और लोग जो है कंप्लीट इंडिपेंडेंस का उन्होंने वो उन्होंने ओथ लिया या प्लेज लिया कि उसी दिन हम सेलिब्रेट करेंगे। बट ये जो सेलिब्रेशन जो था इसका कोई ज़्यादा कुछ लोगों का असर, लोगों पे असर नहीं पड़ा। तो महात्मा गांधी ने क्या सोचा कि नहीं, अब ये फ्रीडम का जो रास्ता है हमें चुनना पड़ेगा, जो हमारे जो रोज़मर्रा के जो इश्यूज़ हैं उसको लेके हम ये फ्रीडम स्ट्रगल को बढ़ाएंगे, क्योंकि ना अगर रोज़मर्रा के इश्यूज़ जो है वो लेके हम आगे बढ़ेंगे तो लोगों का जो पार्टिसिपेशन होगा वो ज़्यादा होगा, क्योंकि लोग भी जुड़ेंगे इस मूवमेंट से। सो, इसी तरह से उन्होंने शुरू की, किया था ये जो एवरीडे लाइफ को लेके स्ट्रगल। अब ये क्या है हम अगले सबसेक्शन में पढ़ेंगे। सबसेक्शन 3.1 में हम क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे the salt march and the civil disobedience movement. अब गांधी जी को लगा कि ये जो नमक है, सॉल्ट है, यही एक पावरफुल जो प्रतीक है, सिंबल है भारत के लोगों को एक करने का। तो उन्होंने 31 दिसंबर 1930 में एक चिट्ठी लिखी, एक पत्र लिखा लॉर्ड इरविन को। उन्होंने उसमें 11 डिमांड्स लिखे, मांगे 11 मांगे उन्होंने लिस्ट करके दिया था। कुछ मांगे जो थी वो जनरल इंटरेस्ट की थी, लेकिन कुछ मांगे थी जो कि बहुत स्पेसिफिक थी। ये स्पेसिफिक जो मांगे थी ये डिफरेंट क्लासेस जो थी सोसाइटी के उनको लेकर थी, इंडस्ट्रियलिस्ट से लेके किसानों तक उनके जो जो भी मांगे थी उनको उसमें उन्होंने लिस्ट कर दिया था। उन्होंने उस आ, मांगों का लिस्ट बना के उस चिट्ठी में लिखा था। ये उन्होंने इसीलिए किया था, उनको लगा था कि अगर मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बारे में जो सोच रहा हूँ, जो उनकी अगर मांगे मैं एक एक करके वो चिट्ठी में भेजूंगा तो लोग इकट्ठा होंगे, हर वर्ग के लोग आएंगे, हर तबके के लोग आएंगे और इकट्ठा होंगे और मूवमेंट में साथ देंगे। तो उनका लेकिन सबसे महत्वपूर्ण मांग ये थी कि भाई ये जो नमक पे जो तुम लोग टैक्स लगा रहे हो, कर लगा रहे हो, उसको एबॉलिश करो, क्योंकि ना नमक जो है हर कोई इस्तेमाल करता है, गरीब हो या अमीर हो, खाने में एक चुटकी नमक चाहिए ही चाहिए होता है। तो उस उस पे अंग्रेज़ जो थे वो टैक्स लगाते थे और बहुत हाई टैक्स लगाते थे, कर लगाते थे। तो गवर्नमेंट को कहा महात्मा गांधी ने अपनी चिट्ठी में कि तुम टैक्स नहीं लगा सकते हो, तुम इसको टैक्स को एबॉलिश करो और तुम्हारा मोनोपोली है, तुम ही सिर्फ नमक प्रोड्यूस करते हो, तुम ही बेचते हो, ये हम चलने नहीं देंगे। तो ये उन्होंने उस चिट्ठी में रखा कि ये तुम्हें करना है, ये हमारी सारी ये जो मांगे हैं वो पूरी करनी है। और ये पत्र जो ये जो चिट्ठी लिखी उन्होंने, ये एक तरह से अल्टीमेटम था, चेतावनी, आखिरी चेतावनी थी कि अगर तुम मार्च 11 तारीख तक, उन्होंने कहा कि अगर मार्च 11 तारीख तक 1930 मार्च 11 तारीख तक तुम अगर हमारे मांगे पूरी नहीं करोगे तो हम ये सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन शुरू करेंगे तुम्हारे अंग्रेज रूल के खिलाफ या कॉलोनियल गवर्नमेंट के खिलाफ। अब लॉर्ड इरविन को जो चिट्ठी मिली वो तैयार नहीं था नेगोशिएट करने के लिए, बातचीत के लिए राज़ी नहीं हुआ। तब क्या हुआ ना, महात्मा गांधी ने अपना जो सबसे जो फेमस दांडी मार्च जिसे बोलते हैं, नमक आंदोलन, उन्होंने ये शुरू कर दिया। अपने 78 जो साथी थे, एकदम जो ट्रस्टेड वॉलंटियर्स थे, उनके साथ उन्होंने शुरू कर दिया। ये जो, ये जो उन्होंने शुरू किया मार्च, वो अपने आश्रम जो था साबरमती में, वहाँ से उन्होंने दांडी तक पैदल जाने का तय कर लिया और उन्होंने शुरू किया। साबरमती से दांडी तक का जो डिस्टेंस था वो था 240 मील, 240 माइल्स। तो अब इन्होंने शुरू कर दिया अपना पैदल चलना। तो हर रोज़ उन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग 10 मील चलेंगे, 10 माइल्स, तो लगभग 24 दिन लगेगा। तो उन्होंने क्या किया, जब जहाँ जाते थे पैदल चलने के बाद जहाँ रुकते थे, हज़ारों लोग उमड़ के आते थे गांधी जी के स्पीचेस सुनने के लिए। उन्होंने वहाँ पे लोगों को समझाया था कि क्या Swaraj है और ये जो पीसफुल जो प्रोटेस्ट्स है अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, ये क्या-क्या है, ये सारी चीज़ें लोगों को समझाई। तो एक तरह से उनका ट्रेनिंग भी हो गया सत्याग्रही को। 6 तारीख अप्रैल को वो दांडी पहुंच गए। अब दांडी पहुंचने के बाद उन्होंने क्या किया, ये जो सॉल्ट लॉ को उन्होंने ब्रेक किया, कानून को तोड़ा। कैसे तोड़ा? उन्होंने वहाँ पे जो समुद्र का पानी को उबाल के उन्होंने नमक बनाया। So this marked the beginning of civil disobedience movement in India. तो ये हमारा Civil Disobedience Movement शुरू हो गया। तो ये Non-Cooperation-Movement से कैसे अलग था? यहाँ पे इन्होंने कहा कि तुम असहयोग करो सरकार के साथ, colonial government के साथ, इसके साथ साथ जो कानून है, ये जो अंग्रेज़ों का बनाया हुआ कानून है, उसको भी तोड़ो। तो ये अलग हुआ ना, असहयोग उसके साथ साथ कानून तोड़ना। तो ये जो जब शुरू हो गया तो हज़ारों लोगों ने ये जो कॉलोनियल लॉ जो है, जो अंग्रेज़ के, अंग्रेज़ों का जो कानून है, उसको तोड़ना शुरू कर दिया। तो इसमें क्या किया उन लोगों ने, उन्होंने सॉल्ट लॉ को जो तो, तो, तो तोड़ा, उससे उन्होंने जो नमक बनाना शुरू किया। फिर जो गवर्नमेंट के जो सॉल्ट के फैक्ट्रीज थे, जो नमक के जो फैक्ट्री थे, उसके सामने बैठ के आंदोलन करना शुरू कर दिया। उसके साथ साथ वो जो Non-Cooperation-Movement के टाइम जो वो करते थे बहिष्कार, जैसे कि बॉयकॉट ऑफ फॉरेन क्लोथ्स हो, कि picketing in front of liquor shop जो है वो, ये सारी चीज़ें शुरू कर दी। अब किसानों ने भी दोबारा से क्या किया, उन्होंने कहा कि नहीं, हम चौकीदारी जो टैक्स है वो नहीं देंगे, और ये जो रेवेन्यू है, जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस से जो रेवेन्यू देना पड़ता था गवर्नमेंट को, हम उसको भी नहीं देंगे। और गांव में जो सरकारी कर्मचारी थे उन्होंने भी त्यागपत्र दे दिया, रिज़ाइन कर लिया उन्होंने। और जैसे कि जंगलों का जो कानून था, जैसे कि निषेध था, लोगों को जाने के लिए नहीं दिया जा, जा, जाता था, तो लोगों ने क्या किया, उस कानून को भी तोड़ा और जो रिजर्व्ड फॉरेस्ट हुआ करता था उसके अंदर भी वो गए, ये जो लकड़ी लकड़ियाँ लाने गए और अपने मवेशी मवेशियों को चराने गए जंगलों के अंदर, तो ये भी कानून तोड़ना हुआ। अब ये जो British राज को क्या लगा, उसको लगा कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उन्होंने क्या किया, एक एक करके कांग्रेस लीडर्स को अरेस्ट करना शुरू कर दिया। वो जब अरेस्ट करना शुरू हो गया तो ऑटोमेटिकली तो क्लैशेस हुए, तो वायलेंट क्लैशेस हुए, हिंसा भी, सॉरी हिंसा भी हुआ। उस टाइम लीडर थे, एक पठान लीडर थे जो कि पाकिस्तान साइड के इलाके से आते थे, उनका नाम था अब्दुल गफ़ार खान। तो वो महात्मा गांधी के बहुत ही बड़े भक्त हुआ करते थे कांग्रेस के, तो उनको अरेस्ट कर दिया गया था अप्रैल 1930 में। तो उनके अरेस्ट के बाद जो गुस्साई लोग जो थे उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन शुरू कर दिए हैं पेशावर के सड़कों पे, और उसके कारण ये जो British जो गवर्नमेंट था, कॉलोनियल गवर्नमेंट, उन्होंने बहुत ज़्यादा वायलेंस करना शुरू कर दिया, अत्याचार करना शुरू कर दिया। उन्होंने बख्तरबंद गाड़ियाँ, जैसे कि पुलिस वैन्स हो, गाड़ी हो, ये सारे लेके आए गए सड़कों पे, गोलियाँ भी चलाई, तो बहुत बहुत सारे लोग मारे भी गए थे। तो एक महीने बाद, उससे एक महीने बाद महात्मा गांधी को भी उन्होंने अरेस्ट कर लिया। जब ये हो गया था तो जो फैक्ट्री में काम करने वाले लोग शोलापुर में, उन्होंने क्या किया, ये पुलिस पोस्ट्स पे हमला कर दिया, म्यूनसिपालिटी बिल्डिंग्स पे हमला कर दिया, फिर ये जो कचहरियाँ कोर्ट्स थे उन पे हमला किया, रेलवे स्टेशंस पे हमला किया, जहाँ पे भी British राज का कुछ दिखता था जो कि सिंबल था, सारे जगहों पे उन्होंने हमला कर दिया। They started breaking things and destroying things. ये किया उन लोगों ने। तब ये जो British जो कॉलोनियल रूलर्स थे, गवर्नमेंट था, वो थोड़ा डर गया था। तो उसके नतीजे में उन्होंने क्या किया, बहुत ज़्यादा अत्याचार किया दबाने के लिए, ये जो जो आंदोलन है उसको दबाने दबाने के लिए। कहा जाता है कि जो पीसफुली भी जो सत्याग्रही जो प्रोटेस्ट करते थे उस टाइम, जैसे कि महिला भी हो बच्चों भी हो, उनके, उनको भी मारा गया, बहुत बुरी तरह से उन लोगों ने उनको पीटा गया था और करीबन एक लाख लोगों को अरेस्ट किया था। One lakh people were arrested at that time. जब ये सिचुएशन हो गया, महात्मा गांधी ने कहा कि नहीं, मैं ये आंदोलन वापस लेता हूँ, और उन्होंने एक पैक्ट किया इरविन के साथ। इससे बोला जाता है गांधी इरविन पैक्ट। ये हुआ था फिफ्थ मार्च 1931। तो 1930 से लेकर 1931 एक साल तक ये आंदोलन चला। 1931 फिफ्थ मार्च को गांधी इरविन पैक्ट हुआ था। इसमें, इसमें क्या हुआ था? इसमें हुआ था कि गांधी जी ने कहा कि ठीक है, मैं जो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस अटेंड करने, कर, कर, करूँगा। पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस याद है आपको, जो कि साइमन कमीशन के बाद गठित हुआ था, जो कोई हुआ था, उसको बॉयकॉट किया था कांग्रेस ने। लेकिन ये सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो महात्मा गांधी ने कहा कि ठीक है, मैं I will participate in that second round table conference. और, अ, लेकिन एक शर्त पे मैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लंदन में अ, ये करूँगा, अगर आप लोग जितने पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ दोगे। तो पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ दिया। अब दिसंबर 1931 में महात्मा गांधी गए लंदन। वहाँ गए वो second round table conference attend करने। बातचीत हुई लेकिन कोई हल नहीं निकला, नेगोशिएशंस ब्रोक डाउन और वो नाखुश होके भारत वापस आ गए। भारत वापस आने के बाद उन्होंने देखा कि वो ब्रिटिश सरकार ने दोबारा से वही चीज़ें शुरू कर दी, वही अत्याचार, वही गैर कानूनी लोगों को अरेस्ट करना वगैरह वगैरह। और उन्होंने ये भी देखा कि अब्दुल गफ़ार खान और जवाहरलाल नेहरू को उन्होंने जेल में डाल रखा है और कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया, मतलब कांग्रेस पार्टी को इलीगल डिक्लेयर कर दिया था। और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने, जैसे कि मेजर्स उन्होंने इम्प्लीमेंट की थी, जैसे कि मीटिंग्स या डेमोन्स्ट्रेशंस नहीं कर सकते हो और बॉयकॉट्स कुछ नहीं कर सकते हो। तो जब ये सारी माहौल, ये माहौल देखा और ये सारी घटनाएँ घटी, ये सब इनको, इनको नज़र में रखते हुए महात्मा गांधी ने डिसाइड किया नहीं, हम लोग दोबारा से Civil Disobedience Movement शुरू करेंगे। तो उन्होंने ये मूवमेंट चलाया फिर। लेकिन 1934 1934 तक पहुंचते पहुंचते इसका जो मूवमेंट का जो मोमेंटम था वो धीरे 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 करके ख़त्म हो गया। अब जो लोग शामिल हुए थे इस मूवमेंट में वो क्या सोच रखते थे उसके बारे में हम लोग जानेंगे अगले सबसेक्शन में। तो आइए देखते हैं क्या है। तो अगला सबसेक्शन है how participants saw the movement. अब जो Civil Disobedience Movement में जो लोग शामिल हुए थे उनका क्या नज़रिया था इस मूवमेंट के बारे में? वो क्योंकि ना कई तरह के संगठन, कई तरह से कई के कई तरह के ग्रुप्स जो है वो शामिल हुए थे Civil Disobedience Movement में। वो वो लोग क्यों शामिल हुए थे, उनके जो सोच क्या था इस बारे में, और वो Swaraj को किस तरह से लेते थे, किस क्या सोचते थे Swaraj के बारे में, वो सारी चीज़ें हम अभी इस सेक्शन में डिस्कस करेंगे। तो गांव और कस्बों में क्या था, वहाँ पे थे बहुत ज़्यादा अमीर किसान जो थे वो थे पट्टीदार जो कि गुजरात से थे और जाट जो कि उत्तर प्रदेश से थे। ये दो जो ग्रुप्स थे, ये पट्टीदार और जाट बहुत ज़्यादा शामिल हुए थे Civil Disobedience Movement में। क्यों शामिल हुए थे? क्योंकि ये लोग जो थे, ये जो अनाज जो उगाते थे वो कमर्शियल क्रॉप्स हुआ करता था, बाहर भेजा जाता था। ये उस टाइम क्या हुआ था, क्योंकि आर्थिक मंदी आ गई थी, इकोनॉमिक डिप्रेशन हो गया था, याद है आप लोगों को 1929 का। इनका जो है व्यापार ये बिल्कुल जो है ठप हो गया था, अनाज के दाम तो बिल्कुल गिर गया था और एक्सपोर्ट भी। तो उनका जब कैश इनकम जब वो बंद हो गया तो क्या हुआ, उसके चलते ये लोग गवर्नमेंट को टैक्सेस नहीं दे पा रहे। जब टैक्सेस नहीं दे पा रहे थे या गवर्नमेंट जो टैक्स था उसको कम नहीं कर पा रहा था, तो इस टाइम ये जो अमीर जो किसान हुआ करते थे, इन लोगों ने सरकार के खिलाफ असंतोष व्यक्त करना शुरू कर दिया। और जब Civil Disobedience Movement शुरू हुआ तो ये जाके उसमें शामिल हो गए। इनको लगा था कि ये अगर शामिल होंगे तो इनको भी फ़ायदा है सरकार सरकार के खिलाफ, ना अंग्रेज़ की सरकार टैक्सेस कम कर ही नहीं रही थी। अब ये तो शामिल हुए हुए इन्होंने क्या किया, और भी जो लोग थे किसान जो कि शामिल होना चाहते भी नहीं थे, उन लोगों को भी कहा कि नहीं तुम भी आके शामिल हो जाओगे, और उन्होंने ज़बरदस्ती उनको भी शामिल कराया। और वो उनका जो सोच था ये Swaraj के बारे में, उनका सोच क्या था, इंडि जो सेल्फ रूल वगैरह ये कुछ नहीं समझते थे। इनको लगता था Swaraj का मतलब है कि हमारा जो स्ट्रगल है, आंदोलन है, ये जो ज़्यादा टैक्सेस के अगेंस्ट, उसके खिलाफ रेवेन्यू जो है, हाई रेवेन्यू उसके खिलाफ है।
और जब 1931 में महात्मा गांधी ने आंदोलन वापस ले लिया तो ये बहुत, इनको बहुत बुरा लगा, ये नाराज़ भी हुए। क्यों हुए? क्योंकि आंदोलन हुआ, आंदोलन में वो शामिल हुए, आंदोलन वापस हो गया, लेकिन उनका डिमांड जो था, जो टैक्स जो घटाना, घटाने वाली बात, वो पूरी नहीं हुई। तो जब दोबारा से महात्मा गांधी ने 1932 में, 1932 में आ, आ, Civil Disobedience Movement शुरू किया, तो उन लोगों ने मना कर दिया कि हम इसमें शामिल नहीं होंगे, क्योंकि ना उनका जो स्वार्थ था, वो जो टैक्स घटाने वाली बात, वो पूरी नहीं हुई थी, इसीलिए वो शामिल नहीं हुए। ये हुआ था जो कि अमीर किसान थे। अब जो गरीब किसान थे वो चाहते थे कि ये, ये जो गरीब किसान थे वो क्या थे, वो लोग ज़मींदारों से ज़मीन किराए पे लेते थे, उसमें फसल उगाते थे और टैक्स देते थे। अब डिप्रेशन के बाद बिका नहीं, जो अनाज जो उन्होंने उगाया था वो बिका नहीं, तो पैसे भी इतने ज़्यादा रोज़गार नहीं हुआ था। तो वो जो किराया जो लिया था, किराए पे जो लिया था वो ज़मींदारों से जो ज़मीन है उसका वो किराया नहीं दे पा रहे थे। वो चाहते थे कि ये जो किराया जो है उसकी माफ़ी दे दी जाए, इसीलिए वो उन, उन लोगों ने ज्वाइन किया था। ये जो सोशलिस्ट्स और कम्युनिस्ट्स जो थे वो एक रेडिकल मूवमेंट चलाते थे, उस मूवमेंट में जाके वो शामिल हुए थे। अब कांग्रेस पार्टी क्या करती थी, ये कांग्रेस पार्टी बोलती थी कि अगर हम इनको साथ में ले लेंगे तो जो अमीर किसान है या अमीर ज़मींदार है वो हमारे खिलाफ हो जाएंगे। तो इस तरह से कांग्रेस जो थी वो गरीबों के साथ वो नहीं थे, वो सिर्फ अमीर किसान और अमीर ज़मींदारों के साथ थे, और इन्होंने ये गरीब किसानों का जो इशू है उसको बिल्कुल उठाया नहीं था। तो ये गरीब किसान के साथ ये कांग्रेस के लोगों का उस टाइम बन नहीं रहा था, ये सिचुएशन था उस वक्त। अब ये हुआ किसानों को लेके बात। अब जो ट्रेडर्स थे, जो बिजनेस क्लास थे, उसके बारे में क्या है आइए देखते हैं, वो डिस्कस करते हैं अभी। तो ये जो व्यापारिक क्लास, ये, ये जब इन्होंने पार्टिसिपेट किया था Civil Disobedience Movement में, तो ये कैसे अपने आप को रिलेट करते थे, अपने आप को कैसे इन्होंने जोड़ा Civil Disobedience Movement के साथ, और कैसे क्या उनका पार्टिसिपेशन था उसके बारे में हम लोग देखेंगे। जैसे कि फर्स्ट, पहला विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, उस टाइम क्या था, उस टाइम जो भारत के, भारतीय मूल के व्यापारी माने इंडियन मर्चेंट्स और जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स, जो उद्योगपति जिन्हें कहा जाता है, उन लोगों ने क्या है, उन लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाई थी उस टाइम और बहुत पावरफुल बन गए थे, बहुत ज़्यादा अमीर हो गए थे, बहुत पैसे वाले हो गए थे। उन वो जब ये सब हो गया, बहुत ज़्यादा पैसा आ गया, वो चाहते थे कि अपना जो व्यापार है और फैले, उन्होंने फैलाना चाहा। लेकिन ये जो अंग्रेज़ जो थे, ये कॉलोनियल गवर्नमेंट जो था, ये उनके जो व्यापारिक गतिविधियाँ जो थी, व्यापार की गतिविधियाँ, उन पे रिस्ट्रिक्शंस लगाने शुरू कर दिया उन्होंने। तो ये जब रिस्ट्रिक्शंस लगाना शुरू कर दिए, ये चाहते थे कि जो इंपोर्ट कर रहे हैं फॉरेन गुड्स, उस पर प्रोटेक्शन मिले उनको। ये जो डॉलर, ये सॉरी, ये जो रुपी और स्टर्लिंग का जो एक्सचेंज रेट है उसको स्टेबल रखा जाए, जैसे कि इनको मुनाफा मिले, इनको प्रॉफिट मिले। ये चाहते थे इंडस्ट्रियलिस्ट जो बड़े उद्योगपति थे। तो अब जब इनके पास तो कोई एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं था, तो वो चाहते थे कि अपने व्यापारी जो संघ है वो एक संघ बनाए, एक ऑर्गेनाइज करे, एक, एक साथ लेके आए व्यापार, व्यापारियों को। तो उस टाइम उन्होंने एक गठन किया था, एक संगठन, उसका नाम था Indian Industrial and Commercial Congress. ये उन्होंने बनाया था 1920 में, 1920। They established the Indian Industrial and Commercial Congress. ये उन्होंने 1920 में बनाया था। अब उसके बाद उन्होंने बनाया Federation of the Indian Chamber of Commerce and Industries, FICCI जिसे बोलते हैं। ये उस, उन्होंने इस्टेब्लिश किया 1927 में। याद रखिए, फिक्की आज भी है, इट एग्जिस्ट्स टिल डेट। तो आप लोग तो अखबारों में देखते होंगे फिक्की नाम से। तो ये 1927 में इन्होंने उसको एस्टेब्लिश किया था। अब इंडिया में उस टाइम बहुत ज़्यादा, दो बड़, बहुत ज़्यादा बड़े व्यापारी हुआ करते थे, उद्योगपति भी थे, इंडस्ट्रियलिस्ट भी थे। वो थे पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास। पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास कौन थे? वो थे एक बड़े रुई के व्यापारी। वो रुई के व्यापार करते थे, टेक्सटाइल मिल था उनका, और बहुत बड़े उद्योगपति थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो। और दूसरे थे जी डी बिरला, घनश्याम दास बिरला। ये भी बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे। आज भी उनके इंडस्ट उनके नाम से इंडस्ट्रीज चलती हैं। अगर आप जानते होंगे Aditya Birla is one of his grandchildren. जो आज के डेट में वोडाफोन आइडिया के कंपनी देखते हो, वो उन्हीं के पोते हैं, वो चलाते हैं उस कंपनी को। तो उन्हीं के फैमिली के लोग आज भी चलाते हैं बड़े कंपनीज इंडिया में। तो ये जो दो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि ब्रिटिशर्स को कहा कि आप लोग ऐसे हमारे बिजनेस और इकोनॉमी को कंट्रोल नहीं कर सकते हो, और वो जाके शामिल हो गए ये Civil Disobedience Movement में। वो जब ये शुरू हुआ, लॉन्च हुआ Civil Disobedience Movement, तो उन्होंने फिनेंशियली भी असिस्ट किया था इस मूवमेंट, मूवमेंट में। और उन्होंने ये जो फॉरेन गुड्स था, इंपोर्टेड गुड्स, वो इंपोर्ट भी करते नहीं थे या बेचते भी नहीं थे, ना खरीदते थे ना बेचते थे, ये उन्होंने कर रखा था। जितने भी व्यापारी थे उस टाइम, वो चाहते थे कि Swaraj, Swaraj उनके लिए Swaraj क्या था, वो उनके लिए Swaraj ये था कि ये जो कॉलोनियल गवर्नमेंट है वो सारे जो रेस्ट्रिक्शंस हैं उसको हटा दें और इससे उनका जो ट्रेड और इंडस्ट्री वो ज़्यादा उसमें फ्लरिश करे, फ्लरिश करे और कोई बाधा के बगैर, कोई ब्रिटिश इंटरफेरेंस नहीं होगा, वो अपना इंडस्ट्री खुद ऐसे ही चलाएंगे। जब round table conference, second round table conference Mahatma Gandhi जाके आ गए लंदन, वो फेल कर गया, तो इनको लगा कि बहुत ज़्यादा अभी जो है अहिंसा फैलेगी, तो इससे क्या होगा, जब अगर अहिंसा फैलेगी तो बिजनेस जो है वो ठप हो जाएगा, बिजनेस नहीं चलेगा, तो इससे बिजनेस ठप हो जाएगा। और उसके ऊपर ये जो कांग्रेस के जो नई पीढ़ी जो थी, यंगर जनरेशन जो मेंबर्स थे, वो सोशलिस्ट थे, जो कि वर्कर्स को सपोर्ट करने वाले लोग थे। तो इन, इन सारे चक्करों में क्या होगा, उनका बिजनेस ठप हो जाएगा। तो जब दोबारा से आ, ये शुरू हुआ आपका Civil Disobedience Movement, तो ये जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट थे, दूसरे इंडस्ट्रियलिस्ट पहले भी उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, दूसरे टाइम भी जब शुरू हुआ उस पर सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने उसको बॉयकॉट किया। सिर्फ नागपुर रीजन के कोई कुछ उद्योगपति जो थे, इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे, उसमें वो शामिल हुए थे। और जब इंडस्ट्रियलिस्ट्स आके जुड़ गए कांग्रेस के साथ, तो इंडस्ट्रियल वर्कर्स जो थे, उनके यहाँ जो मुलाजिम थे, जो उनके इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग थे, उन, वो लोग दूर दूर चले गए कांग्रेस से, क्योंकि ना उनके इंडस्ट्री के मालिक जाके जुड़ मिल गए कांग्रेस के साथ, तो उनको लगा कि नहीं, ये हमारे कोई काम के नहीं है, क्योंकि ना ये हमारे जो मांगे हैं उसको कभी पूरा नहीं करेंगे, तो वो कांग्रेस से दूर रहने लगे। इसके बावजूद भी कुछ जो इंडस्ट्री वर्कर्स थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था Civil Disobedience Movement में, और गांधी जी के जो कुछ, कुछ जैसे कि प्रोग्राम थे, जैसे कि बॉयकॉट ऑफ फॉरेन goods हो, कि ये जो लो वेज कंडीशंस वगैरह, उसके, उसको सपोर्ट करते थे और वो लोग कुछ, कुछ लोग शामिल हुए थे। There were strikes by railway workers in 1930, dock workers in 1932। उस टाइम क्या हुआ था, 1930 में रेलवे वर्कर्स ने स्ट्राइक करा था, फिर 1932 में डॉक वर्कर्स ने स्ट्राइक करा था। तो अब ये रेलवे वर्कर्स और डॉक वर्कर्स ने स्ट्राइक करा था 1930, 32, 1932 में। 1930 में और एक बात हुआ था, ये जो छोटा नागपुर टिन माइंस करके माइनिंग वर्कर्स हुआ करते थे उसमें, तो उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने गांधी टोपी पहनी थी। गांधी टोपी पहन के उन्होंने शामिल हो, वो लोग शामिल हुए थे रैलियों में। फिर जो ये जो बॉयकॉट कैंपेन गांधी जी ने चलाया था, उन सारी चीज़ों में उन्होंने शामिल हुए थे। बट ये जो कांग्रेस पार्टी थे ना, पार्टी था, वो चाहते नहीं थे कि ये जो वर्कर का जो डिमांड है वो उसको आगे बढ़ाए, क्योंकि ना बिजनेसमैन इसमें शामिल थे, तो कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती थी उनको खफा करने के लिए। वर्कर्स के कोई मायने ही नहीं था, तो वो कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती थी कि वर्कर्स के डिमांड को आगे तक पहुंचाए, क्योंकि ना वो फिर लगेगा कि वो इंडस्ट्रीज के खिलाफ जा रहे हैं और इंडस्ट्रीज को, इंडस्ट्रियलिस्ट को दूर कर देंगे। तो इसी माहौल में ये बिजनेस क्लास जो था इसी तरह से Civil Disobedience Movement में शामिल हुआ था। तो ये बिजनेस क्लास और ये प्रेजेंट, ये वर्कर्स की बात तो हुई। अब और एक महत्वपूर्ण जो पार्टिसिपेशन था ये Civil Disobedience Movement में, वो थे महिला। महिलाएँ भी बहुत ज़्यादा आगे आके इस Civil Disobedience Movement में महिलाएँ भी भाग ली। और ये जब गांधी जी ने दांडी मार्च किया था, उस वक्त भी महिलाएँ जो थी वो घरों से बाहर आके गांधी जी के जो स्पीचेस थी वो सुनने आए थे वो लोग। और उन्होंने ये जो प्रोटेस्ट मार्च थे या जो नमक बनाने के विधि, ये जो नमक कानून को ब्रेक करना है, और फिर बॉयकॉट ऑफ फॉरेन क्लोथ्स और ये पिकेटिंग जो था, ये डेमोन्स्ट्रेशन करना शराब के दुकानों के सामने, इन सारी गतिविधियों में महिलाएँ शामिल थी। इसके अलावा शहरों में या दूर दराज के इलाकों में लोग, महिलाएँ जेल भी गई थी। और शहरों में अगर बात की जाए तो महिलाओं जो थी, उच्च वर्ग के लोग, महिलाएँ जो थी, जो हाई कास्ट फैमिलीज़ को बिलोंग करती थी, और गांव में जो किसान किसान के परिवार से आती थी महिलाएं, वो हर तरह की महिला वो जेल गई थी। ये क्यों हुआ था? क्योंकि गांधी जी ने एक नारा दिया था कि आओ जन आंदोलन में शामिल हो जाओ, और उनको भी लगा था कि वो अगर शामिल हो गए ये एक देश के प्रति उनका सर्विस होगा, सर्विस टू द नेशन. और ये समझते थे कि ये उनका एक ड्यूटी है जो कि उनको करना चाहिए अपने देश के प्रति और भारत के प्रति। तो ये सोच लेके वो लोग बाहर आए थे। लेकिन जब ये महिलाओं के महिलाओं के जो ये जो शामिल होना, इसमें ज़्यादा कुछ उनका जो महिलाओं का जो इम्पोर्टेंस है कुछ बढ़ा नहीं था। इसके कारण उनको वैसे ही देखा जा रहा था। गांधी जी सोचते थे कि महिला महिलाएं जो थी उनको सिर्फ घरों में रहना है, अच्छी माताएं बनना है और अच्छी पत्नियां बनना है, उनके बाहर आके कोई कामकाज नहीं करना है, ये गांधी जी मानते थे। और कांग्रेस जो पार्टी भी थी ना, वो भी इतने ज़्यादा बढ़ावा नहीं देते थे महिलाओं को। कुछ महिलाओं को उन्होंने कुछ जो पार्टी में ना कुछ पोजीशन जो थे पार्टी में दिया था उन लोगों ने अपने ऑर्गेनाइजेशन में। उनको लगा था कि महिलाओं का जो प्रेजेंस है ये एक सिंबलिक है कि हाँ देखो हम लोग महिलाओं को भी साथ रखते हैं, महिलाएं भी हमारे साथ इन्वॉल्व हैं, एक सिंबॉलिक प्रेजेंस जिसे कहते हैं उस तरह से महिलाओं को वो दर्शाते थे। तो महिलाओं का जो कंट्रीब्यूशन था बहुत था, लेकिन अगर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी उनको इतना सपोर्ट नहीं करता था उस टाइम। तो ये था। अब अगले सबसेक्शन की ओर चलते हैं, आगे देखते हैं क्या था ये जो लिमिट्स ऑफ Civil Disobedience, आइए उसको देखते हैं। तो अगला सबसेक्शन है सबसेक्शन 3.3, the limits of Civil Disobedience. इसमें क्या था? इसमें यह हुआ था कि जो सामाजिक गुटें जो थी, सारे सामाजिक गुट जो थे वो इस जो Swaraj का जो आंदोलन था, Swaraj का जो कॉल था Mahatma गांधी के, उसमें वो कुछ ग्रुप जो थे वो शामिल नहीं हुए थे। तो एक गुट था जिससे अछूत माना जाता था, अनटचेबल्स, उन लोगों को वो लोग शामिल नहीं हुए थे। ये नाइनटीन थर्टीज़ में उन लोगों ने अपने आप को ये जो दलित शब्द से अपने आप को परिचित करते थे कि हम लोग दलित हैं और हम, हम वी आर ऑप्रेस्ड, हम, हम, हमें द, दलित का मतलब ही ऑप्रेस्ड समझ लीजिए, दबाया हुआ एक वर्ग जो है वो।
ये कांग्रेस पार्टी जो था, इन लोगों ने दलितों को कभी दलितों का साथ नहीं दिया था उस टाइम नाइनटीन थर्टीज़ में। उनको लगा था कि वो लोग जो सनातनी हैं, सनातनी उस वक्त वो लोग कांग्रेस पार्टी सनातनी किन, किन लोगों को बोलते थे? जो कंजर्वेटिव हाई कास्ट हिंदूज थे उनको सनातनी बोलते थे और उनको वो ऑफेंड नहीं करना चाहते थे। क्यों ना ये जो सनातनी थे ये लोग दलितों को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, वो अनटचेबल घोषित कर दिया था उन लोगों को कि अछूत मानते थे उन उस वर्ग के लोगों को। ये माहौल था उस टाइम। तो महात्मा गांधी ने क्या किया कि उन्होंने कहा कि अगर ये अछूत जो है अनटचेबिलिटी, ये अगर समाप्त नहीं होगा अभी सौ साल तक देश को Swaraj नहीं मिलेगा। मतलब you will not achieve Swaraj unless you eliminate untouchability, ये महात्मा गांधी ने कहा था। तो उन्होंने कहा था उस टाइम उन्होंने अनटचेबल्स को एक नाम दिया था, उन्होंने कहा था हरिजन। हरिजन का मतलब भगवान के बच्चे या चिल्ड्रन ऑफ गॉड। तो गांधी जी ने और एक तरह का सत्याग्रह शुरू कर दिया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि मैं सत्याग्रह करूंगा जब तक आप लोग दलितों को मंदिरों में प्रवेश करने नहीं दोगे, या जो सामूहिक जो कुएं हुआ करते थे, जो कम्युनिटी में पब्लिक वेल्स हुआ करते थे जहाँ से हर कोई पानी निकाल सकता है, तो वो अलाउ नहीं करोगे। फिर जो पॉन्ड्स या टैंक्स जो थे वहाँ पे नहाने के लिए अलाउ नहीं करोगे। सड़कों पे चलने के लिए स्कूल्स जो है उनके बच्चे उसी स्कूल में पढ़ेंगे जहाँ के जहाँ पे हाई कास्ट के बच्चे पढ़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें वो चेंजेस लाना चाहते थे कि दलितों के बच्चे भी जाए और दलित स्कूल्स में जाए और दलित को भी ये सारी सुविधाएं मुहैया की जाए जो कि at par with high caste people वो चाहते थे। ओ और और एक चीज़ उन्होंने एग्जाम्पलरी दिखाई थी करके, वो था कि अपना टॉयलेट वो खुद साफ़ करते थे। वो कहते थे कि ये जो भांगी का काम है, स्वीपर जो कि टॉयलेट साफ़ करते हैं, आज के डेट में वो है नहीं, लेकिन पहले के ज़माने में हुआ करते थे, लोग आते थे लोगों के घरों में टॉयलेट साफ़ करने। तो वो गांधी जी ने कहना शुरू कर दिया कि नहीं, अब तुम अपने टॉयलेट्स खुद साफ़ करोगे। ये क्यों साफ़ करेंगे? तो ये भांगी के जो काम था उसको डिग्निफाई करने के लिए उन्होंने ये सारी चीज़ें की थी। उन्होंने बहुत ज़्यादा जो हाई कास्ट या अपर कास्ट के लोगों को उन्होंने कहा था कि देखो ये जो तुम्हारे जो दिल में ये नफ़रत है, ये दलितों के ख़िलाफ़ या अनटचेबल्स के ख़िलाफ़, ये तुम लोग छोड़ दो और उनको अपना लो और अपने इसमें शामिल कर लो।
लेकिन ये जो दलित के भी कोई बहुत सारे लीडर्स थे, उनको भी ये सॉल्यूशन अच्छा नहीं लगा था। वो चाहते थे एक पॉलिटिकल सॉल्यूशन चाहते थे। वो वो चाहते थे कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने ग्रुप्स करना शुरू कर दिया। वो वो चाहते थे कि रिजर्व सीट्स हो, ये जो काउंसिल के इलेक्शंस होते हैं उसमें रिजर्व सीट्स हो दलितों का, और एजुकेशनल institutions में भी हो, सेपरेट इलेक्टोरेट हो जहाँ पे कि दलित मेंबर चुन के आए लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में। तो ये डिमांड उन्होंने तब से शुरू कर दिया था कि सेपरेट उनके लिए रिजर्वेशन हो। और उनको लगा था कि ये जो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, उनका हाथ अगर पावर आ जाएगा, अगर लेजिस्लेटिव काउंसिल में वो मेंबर बन जाएंगे, तो इससे क्या होगा, उनका जो ये जो सोशल जो डिस्पैरिटी है या जो सोसाइटी में उनका जो अछूत अनटचेबिलिटी का जो ठप्पा लगा हुआ है, ये सारी प्रॉब्लम्स वो रिजॉल्व हो जाएगा और उनको एक अच्छा जीवन जीने का मिलेगा। ये तो ये जो दलितों का जो पार्टिसिपेशन था Civil Disobedience Movement में वो बहुत कम था। और बेसिकली महाराष्ट्र और नागपुर रीजन में उनका जो ऑर्गेनाइजेशन था बहुत ही स्ट्रांग हुआ करता था और उनके यहाँ एक बहुत बड़े नेता हुआ करते थे, वो थे बी आर अंबेडकर। अब ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक संगठन बनाया था, उसका नाम था, ये दलितों के लिए संगठन था, उसका नाम था डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन। ये बनाया था उन्होंने 1930 में। उनका जो मतभेद था वो महात्मा गांधी से हुआ था सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के दौरान, क्योंकि ना सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मांग की थी कि एक सेपरेट इलेक्टोरेट हो दलितों के लिए, और इस चीज़ को British गवर्नमेंट ने मान लिया था कि हाँ ठीक है, अंबेडकर जो बोल रहे हैं हम उस पर राज़ी हैं, हम एक सेपरेट इलेक्टोरेट दे देंगे दलितों को। अब इस, इसको गांधी जी ने अपोज किया और वो अनशन पे चले गए, फास्ट अनटू डेथ, मैं खाना पीना छोड़ दूंगा चाहे मैं मर जाऊं। जब ये हुआ, उनको क्यों लग, उन्होंने क्यों ये इसको अपोज किया था, उनको लगा था कि ये जो दलितों के लिए अगर सेपरेट इलेक्टोरेट हो जाए तो क्या होगा, ये जो वो चाहते थे कि सारे लोग एकत्र हो, एकत्र हो जाए, इंटीग्रेट हो जाए सोसाइटी में। तो उनको लगा था कि अगर दलित अलग हो गए और ये सनातनी अलग हो गए तो एक सोसाइटी में इंटीग्रेशन नहीं होगा, तो इसीलिए उन्होंने अपोज किया था। अल्टीमेटली क्या हुआ, जब ये गांधी जी ने अनशन कर दिया, फास्ट एंड टू डेथ, तब अंबेडकर ने गांधी जी की बात मानी और फिर उसके बाद एक पूना पैक्ट हुआ सितंबर 1932 में।
इसके चलते ये जो डिप्रेस्ड क्लास है, जो आज के डेट में शेड्यूल्ड कास्ट बोला जाता है, उनके लिए रिजर्व किया गया सीट्स बोथ इन प्रोविंशियल, जो स्टेट के असेंबलीज में, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में और सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। तो इन काउंसिल्स में उन्होंने उनके लिए सीट रिजर्व हुआ, लेकिन वोट करेंगे जनरल, हर कोई वोट कर सकता है, सिर्फ दलित वोट नहीं करेंगे। इसमें हर वर्ग के लोग वोट कर सकते हैं और चुन सकते हैं एक दलित नेता। ये दलित के जो मूवमेंट था, ये जो कांग्रेस का जो नेशनल मूवमेंट था, ये दलित लोग ज़्यादा इनको पसंद नहीं करते थे, फिर भी एक साथ हुए थे क्योंकि ना एक देश का कॉज था, इसीलिए उन्होंने किया था। इसी तरह से हम मुस्लिम्स की बात करते हैं तो मुस्लिम्स, कुछ मुस्लिम जो पॉलिटिकल संगठन थे, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस जो थे भारत में, उनका भी सिविल डिसोबीडियंस के Civil Disobedience Movement की तरफ कोई झुकाव नहीं था इतना, बहुत ल्यूक वार्म रिस्पॉन्स था, ज़्यादा वो लोग उसके उसमें शामिल होने होना नहीं चाहते थे। क्यों? क्योंकि ना आपको याद है Non-Cooperation-Movement के टाइम खिलाफत कमेटी जो थी वो लोग साथ मिले थे और Non-Cooperation-Movement उन्होंने किया था। उसके बाद उनको लगा कि जब ये Non-Cooperation-Movement उन्होंने वापस ले लिया था कांग्रेस पार्टी ने, उनको लगा कि कांग्रेस पार्टी जो है मुसलमानों को अलग कर रही है, वो मुसलमान के साथ रहना नहीं चाहते, वो दूर रहना चाहती है। 1920 के दशक में क्या हुआ ना, कांग्रेस पार्टी जो है वो हिंदू रिलीजियस नेशनलिस्ट ग्रुप जो था, हिंदू महासभा, उसके साथ जुड़ी हुई दिखाई देने लगी। जब ये हुआ तो हिंदू और मुस्लिम वर्गों के बीच थोड़ा सा रिलेशनशिप में थोड़ा प्रॉब्लम शुरू हो गया था और दोनों कम्युनिटीज़ के बीच धीरे-धीरे मनमुटाव होने लगे थे। जैसे कि दोनों रिलीजियस कम्युनिटी जब प्रोसेशन निकालते थे तो क्लैशेस होता था, राइट्स होता था। उस टाइम बहुत शहरों में ये सारी चीज़ें देखने को मिली थी और हर एक राइट जब हुआ होता था तो और भी दूरी बढ़ती थी हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटीज़ में उस टाइम। तो उस वक्त कांग्रेस पार्टी और ये जो मुस्लिम लीग जो थी वो पार्टी, उन्होंने सोचा कि ये 1920 के दशक की बात, मैं दशक की बात कर रहा हूँ, नाइनटीन ट्वेंटीज़ की बात, उन्होंने एक अलायंस के बारे में सोचा और बातचीत शुरू की और नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, उन्नीस सौ सत्ताईस में उन्होंने एक यूनिटी की बात उन्होंने करी और वो यूनाइट हुए। यूनाइट हुए मतलब एक दूसरे के साथ अलायंस बनाई उन्होंने, कांग्रेस पार्टी और मुस्लिम लीग ने।
लेकिन उनमें एक डिफरेंस था, मतभेद था एक चीज़ को लेके, ये था कि मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन जो होगा असेंबलीज में वो कैसे होगा। ये मोहम्मद अली जिन्ना एक लीडर हुआ करते थे मुस्लिम लीग के, जो बाद में जाके पाकिस्तान के फाउंडर बने और प्रेसिडेंट भी बने थे, पहला प्रेसिडेंट मोहम्मद अली जिन्ना। तो वो मुस्लिम लीग के जो लीडर थे वो बोलते थे कि ठीक है, मैं एक सेपरेट इलेक्टोरेट मुसलमानों के लिए नहीं चाहता हूँ, लेकिन इसके बदले आप लोगों को सेंट्रल असेंबली में, जो लेजिस्लेटिव असेंबली में आपको मुसलमानों के लिए रिजर्व सीट्स देना पड़ेगा। और एक होगा कि जो मुस्लिम डोमिनेटेड प्रोविंसेस है जैसे कि बंगाल और पंजाब में, वहाँ पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन देना पड़ेगा मुस्लिम्स को। ये नेगोशिएशन जो था ये लगता था कि ये हो जाएगा और एक हल निकल आएगा, लेकिन एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुआ था 1928 में। वहाँ पे क्या हुआ, हिंदू महासभा के जो लीडर थे एम आर जयकर, उन्होंने वेहेमेंटली अपोज की थी आ, इस चीज़ के कॉम्प्रोमाइज़ को, तो ये हल नहीं निकला था उस वक्त। इससे ये कहा जाता जा सकता है Civil Disobedience Movement के बारे में कि जो कई कम्युनिटीज़ थे जिन्होंने डिस्ट्रस्ट किया था, जिन्होंने ट्रस्ट नहीं किया था और एक सस्पिशियस एक नज़रिए से देखते थे ये सारी चीज़ों चीज़ों को, Civil Disobedience. तो आ, मुसलमान तब क्या हुआ, मुसलमान वालों ने ये जो यूनाइटेड स्ट्रगल जो था वो जुड़ नहीं पाए थे उसके साथ, जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में। अब जो पढ़े लिखे मुसलमान लीडर थे वो सोच रहे थे कि हम लोग तो माइनॉरिटी में हैं हिंदुस्तान में, तो हमारा क्या होगा, हमारा फ्यूचर कैसे रहेगा। ये जो डर उनके भीतर उन्होंने स्प्रेड करना शुरू कर दिया कि हम तो माइनॉरिटी में हैं, हमारा क्या होगा अगर कांग्रेस पार्टी इंडिपेंडेंस ले आती है भारत के लिए। ये जो कल्चरल आइडेंटिटी का जो और कल्चर का और आइडेंटिटी का जो उनका जो शक उनके भीतर हुआ, ये लगा कि हिंदू मेजॉरिटी राष्ट्र है और हम लोग माइनॉरिटी हैं, तो ये सस्पिशियस और डिस्ट्रस्ट जो शुरू हुआ वो चलता रहा टिल इंडिपेंडेंस। तो इसी के साथ हम Civil Disobedience Movement को यहीं पे समाप्त करते हैं और आगे बढ़ते हैं अगले सेक्शन की ओर।
तो आइए हम लोग आखिरी सेक्शन तक पहुंच गए। ये है सेक्शन फोर। सेक्शन फोर में हम क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे the sense of collective belonging. ये देश प्रेम कैसे जागृत हुआ हमारे भारत के लोगों में, वो हम इस पर डिस्कस करेंगे। ये जो राष्ट्रवाद जो है वो कैसे शुरुआत हुआ, वो लोग कैसे सोचने लगे कि वो एक देश के नागरिक हैं और कौन-कौन से चीज़ उनको नज़दीक लेके आया, वो देश प्रेम जो है वो कैसे बढ़ा, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे, पढ़ेंगे। क्योंकि ना हमारे देश जो है ये डाइवर्स कम्युनिटीज़ हैं, इसमें लैंग्वेजेस हैं, रिलीजियंस हैं, लेकिन हम सब इकट्ठा होके हम हम अपने देश को प्यार करते हैं, हम देश देश को देश देश के लिए अपना जान न्यौछावर करने के लिए राज़ी हैं। तो ये जो नेशनलिज्म का जो फर्वर है, जो फीलिंग है, वो कैसे आ, हुआ और बना, ये हम इसमें डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये शुरुआत में हुआ कैसे था? ये हुआ था जब जब सारे लोग एकत्र हुए, एक यूनाइटेड स्ट्रगल हुआ जो कि अंग्रेज़ों के खिलाफ। पहला चीज़ वो था कि वो लोगों को जुटा जुड़ा जोड़ा, जो अंग्रेज़ अंग्रेज़ों के खिला, खिलाफ जो लड़ाई संघर्ष जो इन्होंने शुरू की सारे लोगों ने मिलके, तो पहला वो था लोगों को एक साथ लेके लोगों को जोड़ा, ये पहली बात थी। फिर क्या था, हमारे देश में बहुत सारे सांस्कृतिक जो प्रोसेसेस थे वो उसके थ्रू भी लोग साथ आने शुरू हो गए। फिर इतिहास था, फिर कहानियाँ थी, फिर फोकलोर्स जो था वो थे, फिर गाने थे, फिर पेंटिंग्स थी, फिर सिंबल्स थी। ये सारी चीज़ें जो थी, ये सारी चीज़ें मिलके लोगों को जोड़ा इन सारी चीज़ों में। ये एक्चुअली अगर हम, आपको याद है ये जो rise of nationalism in Europe में हमने पढ़ा था, जैसे कि नेशन को एक आइडेंटिटी देने वाली बात, नेशन स्टेट्स जो बनी थी, हर नेशन को एक आइडेंटिटी दिया गया था। याद है आपको फ्रांस में जैसे कि मारियान थी, फिर जर्मनी में जर्मनिया था थी। ये, ये एक महिला के पोर्ट्रेट के थ्रू एक एक देश को वो दर्शाते थे, आइडेंटि आइडेंटिफाई करते थे। तो उसी तरह से हमारे देश में भी आ, वैसी सारी सारी चीज़ें होने शुरू हो गई थी। तो यहाँ पे हमारे देश में क्या था, हमारे देश में जब ये राष्ट्रवाद का जो सोच जब बढ़ने लगा ट्वेंटी ट्वेंटियथ सेंचुरी सेंचुरी में, तो क्या हुआ, एक भारत को भी एक आइडेंटिटी देना था। तो कैसे दिया गया था भारत को आइडेंटिटी? भारत माता। और ये भारत माता का जो पहला जो चित्रण किया था, किन्होंने किया था? वो थे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। वो उन्होंने भारत माता का जो चित्रण किया था, जो इमेज बनाई थी, पेंटिंग बनाई थी, उन्होंने बनाई थी एटीन सेवेंटीज़ में। और उन्होंने एक भजन भी लिखा था, वो था वंदे मातरम। और उन्होंने ये जो भजन लिखा था वंदे मातरम, अपने मातृभूमि को उन्होंने समर्पित करी थी ये भजन को। और फिर उन्होंने क्या किया था, बाद में उन्होंने एक नॉवेल लिखा था आनंद मठ करके, और इस जो भजन को उन्होंने उसमें शामिल किया था। जब उस नॉवेल को पढ़ेंगे तो वंदे मातरम भी पढ़ेंगे। और उस दौरान ये जो भजन था ये गाना गाया जाने लगा था। ये जो स्वदेशी जो मूवमेंट चला था बंगाल में, हर कोई ये वंदे मातरम गाता था अपने आप को, अपने आप में जोश देने के लिए और मातृभूमि के लिए लड़ने के लिए ये उनको एक प्रोत्साहन देता था। It is to inspire these people who were fighting for the Swadeshi movement. तो जब ये स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था उस टाइम और एक शख्स थे जो, जो जिन्होंने एक बड़ी फेमस पेंटिंग बनाई थी भारत माता के, वो थे अवनींद्रनाथ टैगोर। ये अवनींद्रनाथ टैगोर थे ए, हमारे नोबेल लॉरेट जो है रविंद्रनाथ टैगोर, उनके भतीजे। उन्होंने ये पेंटिंग बनाई थी जो कि अभी आपको स्क्रीन में दिख रहा है। तो ये जो आप, ये जो भारत माता का जो पेंटिंग आप देख रहे थे, ये क्या है? ये it is depicted as an ascetic figure, she is calm, composed, divine and spiritual. इसका मतलब ये है कि ये तपस्वी आकृति है, ये फिगर जो है ये तपस्वी है, साध्वी जैसे तपस्वी, सिमिलर ही है साध्वी और तपस्वी। फिर बड़े शांत दिखती है इस ये इमेज में भारत माता। फिर संयमित है, कंपोज्ड है और दिव्य है और आध्यात्मिक भी है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं एक ही इस पेंटिंग में इन्होंने बड़े खूबी से दर्शाया है अभिनंद अवनींद्रनाथ टैगोर ने। फिर जब आगे बढ़ते गए सबसेक्वेंट ईयर्स में भारत माता का जो छवि है बड़े डिफरेंट आकार में लोगों ने प्रस्तुत करना शुरू कर दिया था और ये बड़ी छपी थी, बहुत ज़्यादा छपी थी। बहुत ज़्यादा डिफरेंट आर्टिस्ट्स ने इन, इस, इनको इनके पेंटिंग्स को बनाया था। और ये एक मातृ स्वरूप जो है एक उनके प्रति जो भक्ति आ गई और इससे क्या हुआ, ये राष्ट्रवाद जो था इसका एक रूप भी मिला लोगों को जिसके लिए वो लड़ रहे थे। ये हुआ था उस वक्त। तो नाइनटीन सेंचुरी के एंड में क्या था कि भारत में राष्ट्रवाद, राष्ट्रवादी जो लोग थे उन्होंने क्या किया था, वो लोग जाते थे प्रचार के लिए, अपना लोगों को इकट्ठा करने के लिए। तो वहाँ पे वो लोगों को देखते थे जो कि गीतकार थे, वो अपने लोक गीत गाते थे, फिर लोक साहित्य सुनाते थे लोगों को। तो इन लोगों ने क्या किया था, ये गांव-गांव कस्बे कस्बे घूमते थे। तो उन्होंने क्या किया था, इन सारी चीज़ों को दस्तावेज़ के तौर पे लिख लेते थे और उसके रिकॉर्ड के तौर पे रख लेते थे। तो क्या था, एक चीज़ लिख जा, लिख के रखा जाए तो वो बन गया एक रिकॉर्ड, वो छप के रह गया, तो it can be distributed, इसको फिर छाप के लोगों को, लोगों के पास पहुंचाया जा सकता था। तो ये एक तरीका था आइडिया ऑफ नेशनलिज्म को फैलाने का। क्योंकि ना ये जो कहानियाँ थी, ये क्या था, ये हमारे जो ट्रेडिशनल जो कल्चर है, संस्कृत, सांस्कृतिक जो है हमारी, जो उसको दर्शाता है। हर गांव, हर कस्बा, किसी एक रीजन से दूसरे रीजन तक आप जाओगे तो अलग-अलग है। तो सारे चीज़ों को इकट्ठा करके एक साथ लाना एक बहुत बड़ी बात होती थी। और उस टाइम हमारे जो नेशनलिस्ट्स थे वो उन्होंने उस टाइम नेशनल मूवमेंट के साथ, आंदोलन के साथ-साथ ये काम भी करते थे कि सारी चीज़ें रिकॉर्ड में रखते थे, वो लिख के ले आते थे। तो इससे क्या हुआ, हमारा जो फोक ट्रेडिशन था उसका भी प्रिजर्वेशन हो गया, तो हमारा और उसके साथ-साथ एक नेशनल आइडेंटिटी भी मिल गया हमको। तो इससे हमारा जो पास्ट पूर्वजों का जो प्राइड था वो भी धीरे-धीरे वापस आ गया, क्योंकि लोग जानने लगे कि हमारे पूर्वज कैसे देश के लिए लड़ते थे, कैसे राजा थे, महाराजा थे, बड़े-बड़े लोग थे जिन्होंने बहुत सारे कीर्तियाँ करी थी। तो ये एक बात हुई थी उस टाइम। उसी तरह से बंगाल में रविंद्रनाथ टैगोर क्या करते थे, वो भी वैसे ही जो बैलेड्स हुआ करती थी, बड़ी-बड़ी जो पोइट्री हुआ करती थी, फिर नर्सरी राइम्स, फिर माइथोलॉजिकल स्टोरीज, ये सारी चीज़ें की उन्होंने भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया था। और इससे क्या हुआ, एक जो फोक का रिवाइवल उन्होंने बंगाल में किया उस दौरान। मद्रास में नतेशा शास्त्री जो थे उन्होंने पब्लिश की थी चार volume collection of Tamil folk tales. उसका नाम था the folklore of southern India. उनको लगता था कि ये फोकलोर जो है ये नेशनल लिटरेचर है और बहुत ये उनका एक कोट है, उन्होंने कहा था it was the most trustworthy manifestation of people's thoughts and characteristics.
इसका मतलब वो था कि ये सबसे भरोसेमंद लोगों के वास्तविक विचारों और विशेषताओं की अभिव्यक्ति है वो। It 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 brings people closer to the culture और हेरिटेज ऑफ द नेशन, ये वो बोलना चाहते थे। अब जब ये राष्ट्रवादी जो आंदोलन जो था ये धीरे धीरे बढ़ने लगा, तो हमारे जो राष्ट्रवादी नेता जो थे वो भी, उनको भी, वो भी जानने लगे कि जैसे कि ये आइकन्स हो या सिंबल्स हो, ये सारी चीज़ें लोगों को एकजुट कर रही है और ये लोगों में एक नेशनलिज्म का फीलिंग लेके आ रही है उनके दिमाग में। तो ये जब स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था तो बंगाल में जो स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था उस टाइम उन्होंने एक फ्लैग तैयार किया था। वो एक ट्राई कलर फ्लैग ही था, उसमें था red, green and yellow colours, वो डिज़ाइन हुआ था। उसमें एट कमल के फूल थे, एट लोटसेस। वो क्या रिप्रेजेंट करती थी? एट प्रोविंसेस हुआ करती थी तब ब्रिटिश रूल के अंडर, ब्रिटिश इंडिया में। तो वो एट लोटसेस एट प्रोविजन प्रोविंसेस को दर्शाती थी और एक मून का क्रेसेंट हुआ करता था। ये रिप्रेजेंट करती थी हिंदू और मुस्लिम रिलीजन को, हिंदूज और मुस्लिम्स को। ये था, वो हुआ था एक बंगाल में। अब गांधी जी ने 1921 में उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक Swaraj फ्लैग डिज़ाइन किया था। उसमें भी वही तीन रंग थे, वो था रेड, ग्रीन एंड वाइट, और उसमें एक बीच में एक चरखा था, जो जिसे बोलते हैं स्पिनिंग व्हील था, वो चरखा चरखा था, सिंबल बीच में था। इसमें ये गांधी जी का जो आइडियल था ऑफ सेल्फ हेल्प, उसको दर्शाता था। तो जब ये फ्लैग लेके लोग जाते थे, ये जो राष्ट्रीय आंदोलन, उनके अंदर क्या होता था, एक सिंबल ऑफ defiance था कि हाँ हम लोग इस मार्च में शामिल हुए, इस फ्लैग को पकड़ पकड़ के हम जा रहे थे, जा रहे हैं। तो इसमें एक जो बोलते हैं ना, प्राइड महसूस होता था लोगों को। ये हर सिंबल में क्या-क्या महत्व है ये आप जानिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा एक इन्होंने फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म जो था वो कैसे उन्होंने शुरू किया, वो था री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री। हमारा जो इतिहास है उसको दोबारा से लोगों के सामने लाना। तो जो नाइनटीन सेंचुरी एंड तक लोगों के अंदर जो एक देशभक्त, देशभक्ति का जो है वो प्राइड जिसे बोलते हैं, वो गर्व से हम देश, हिंदुस्तानी है या भारतीय हैं, वो सोच आने लगी थी। अब भारत के इतिहास में तो कई सारे इस, इसके किस्से भी हैं, लेकिन ये जो ब्रिटिश लोग थे, ब्रिटिश राज के टाइम, वो सोचते थे कि ये भारतीय लोग बहुत ही पिछड़े हैं, बहुत ही पुराने ख्यालात के हैं और वो अपना खुद का राज, खुद पे राज नहीं कर सकते हैं, दे कैन नॉट गवर्न. तो इसको, इसके जवाब में भारतीय ने क्या किया, उन लोगों ने क्या किया, वो चले गए अपने इतिहास के खोज में। जो बड़े-बड़े जो अचीवमेंट्स हुए थे, जो बड़े-बड़े कीर्तियाँ हुई थी पास्ट में, उसको क्या किया उन लोगों ने, ढूंढना शुरू किया। उसके बाद उन्होंने इन सारी जो चीज़ों, जी, जो ग्लोरियस जो डेवलपमेंट्स हुई थी एंशंट पीरियड में, आर्ट में हो, आर्किटेक्चर में हो, साइंस में हो, मैथमेटिक्स में हो, रिलीजन में हो, कल्चर में हो, लॉ में हो, फिलोसॉफी में हो, क्राफ्ट्स, ट्रेड, जो भी उस टाइम व्यवसाय था, उन सारी चीज़ों को जो तो पास्ट के जितनी भी अच्छी अच्छी चीज़ें थी उनको सारे उन्होंने डॉक्यूमेंट कर दिया। जो हमारे ग्लोरियस टाइम जो था पास्ट का, वो सारी चीज़ें वो लेके आए लोगों को, और उन्होंने ये लोगों को दर्शाना, दर्शाने, दर्शाना शुरू कर दिया कि देखो हमारा ये जो पास्ट है कितना ग्लोरियस था, और ये जब ये गोरे, ये जो अंग्रेज़ आए, उन्होंने हम पे, हमारे ऊपर राज करना शुरू किया, हमारे पूरे देश को इन्होंने बर्बाद कर दिया। ये उन्होंने अपने ये जो इतिहास में दर्शाना शुरू कर दिया। ये जो राष्ट्रवाद का जो इतिहास था, इससे क्या हुआ, लोगों ने चाव से पढ़ा और उनके अंदर और भी गर्व से उनका सीना चौड़ा हो गया कि हमारे हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में हमारे पूर्वज कितने महान हुआ करते थे और ये अंग्रेज़ जो थे हमें कहाँ लाके पटक दिया है इन लोगों ने। तो इनके खिलाफ हमको लड़ना चाहिए, हमें संघर्ष करना चाहिए और इनको खदेड़ के बाहर निकाल देना चाहिए। ये तब इन्होंने करना शुरू कर दिया था। तो ये सारी चीज़ें जो थी, हालांकि लोगों को इकट्ठे करने में कामयाब हुए थे, लेकिन उनमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, खामियां थी। जब आ, हमारे पास्ट को ग्लोरीफाई किया जाता था तो हिंदू जो लोग थे वो ज़्यादा तादाद में थे। हमारे पॉपुलेशन, हिंदू पॉपुलेशन क्या, हमारे देश में हिंदू हिंदूज आर मेजॉरिटी, तो ऑब्वियसली हमारा इतिहास और भी स्ट्रांग होगा हिंदुओं का इतिहास। तो ज़्यादातर चीज़ें जो थी हिंदुओं के बारे में था, तो जो इमेजेस थी, जो हिंदू का आइकोनोग्राफी थी, तो इससे क्या हुआ था, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो लोग थे, जैसे कि ज़्यादातर मुस्लिम कम्युनिटी के लोग, उनको लगा था कि वो इसमें नहीं है और हिंदू से ज़्यादा नंबर्स में है। तो ये उस टाइम हमारे यहाँ नेशनलिज्म का वो प्राइड कैसे बढ़ाया जाए, ये इन लोगों ने किया हुआ था। अब अंत में क्या हुआ वो हम अभी पढ़ेंगे। तो हम लोगों ने जो अ-, अभी तक पढ़ा है इसका निचोड़ क्या है, अगर हम देखें तो ऐसा है कि जब लोगों का गुस्सा था, अ, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, तो इससे कई तरह के जो गुट थे या संगठन थे वो इकट्ठा हुए। फिर हमारे जो वर्ग थे, क्लासेस जो इंडिया में हैं, वो भी साथ आए। तो एक कॉमन फ्रीडम स्ट्रगल के लिए first half of the twentieth century हम इकट्ठा हुए और हमारे लोग, लोगों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ संघर्ष किया। उस वक्त कांग्रेस जो कि महात्मा गांधी के लीडरशिप के अंडर, उन्होंने कोशिश की थी कि ये लोगों के जो मांगे हो उसको एक ऑर्गेनाइज्ड वे में उसको, अ, इंडिपेंडेंस मूवमेंट के थ्रू वो अचीव करे। ये जो, अ, राष्ट्रवाद जो, अ, नेता थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये मूवमेंट्स के थ्रू ही हम, अ, एक नेशनल यूनिटी लाने की कोशिश की। लेकिन कई तरह के ग्रुप्स थे और कई क्लासेस थे, उन्होंने पार्टिसिपेट किए थे, लेकिन उनके जो एक्सपेक्टेशंस थे कि एस्पिरेशंस थे, उनकी मांगे और जो उनकी जो सोच थी वो डिफरेंट थी, अलग-अलग थी। फिर भी एक ही छाते के अंदर आके उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई की। यहाँ पे फिर कांग्रेस पार्टी क्या काम करती थी, सोच लीजिए कि इनके अंदर जो मतभेद हुआ करते थे वो सा-, वो चाहते थे कि कैसे भी करके ये मतभेद समाप्त किया जाए, जैसे कि क्योंकि सारे इकट्ठे रहे। इकट्ठे रहने से क्या होता है, किसी के खिलाफ अगर आप लड़ाई करते हो तो जीत आपकी ज़रूर होती है। तो इसी हिसाब से उन्होंने ये लोगों को इकट्ठा करने की, यूनि-, यूनाइट करने की कोशिश की थी। अ, लेकिन कई कई बार वो सक्सेसफुल भी हुए थे, कई कई बार वो अनसक्सेसफुल हुए थे और जो यूनिटी हुई नहीं थी, there was a breakdown, ये भी हुआ था। लेकिन आखिर में क्या हुआ, एक भारत, भारतवर्ष, भारत एक देश बन के उभर के आई ऊपर। कई लोग थे, कई डिमांड्स थी और उनकी कई आकांक्षाएं थी, लेकिन फिर भी आखिर में लोग की जीत हुई और भारतवर्ष उभर के आई। तो यही खूबी था हमारे पूरे नेशनल मूवमेंट में।
So with this I come to the end of this video, Nationalism in India. Please like this video and share it with say, share it with friends, and do not forget to subscribe to this channel, because you will find more interesting videos which will be helpful in your studies. I'll be coming back with more educational videos, so don't forget to tune in. All the best and see you soon. Bye bye.